तर्मोडानिक्स के बेसिक टर्मिनोलोजी से रिलेटेड हैं और इस ट्रिक को अच्छे समझना है क्योंकि 30% कुश्चन बच्चों के रॉंग या नहीं बन पाते हैं इस वज़ा से क्योंकि वो बेसिक टर्मिनोलोजी को समझते ही नहीं है तो ध्यान से देखो very simple है types of system तो थर्मोडानिक्स में तीन टाइप के हो सकते हैं open, close and isolated बहुत इज़ी है open मतलब क्या हो सकता है कि mass का भी exchange होगा system and surrounding में और energy का भी दोनों exchange हो सकते हैं तो open system बोलेंगे इसलिए मैंने यहाँ पे ध्यान से देखो एक पार्ट open करके दिखाया है right, close system में क्या हो जागा, close कर दोगे तो अब mass exchange नहीं हो सकता, mass अब exchange नहीं हो सकता, but energy exchange हो सकती है in the form of heat, right, तो यह ध्यान रखना है, mass यहाँ पे exchange नहीं हो सकता, isolated में अब mass और energy दोनों का ही exchange नहीं हो सकता है, तो very simple है यह, हमें कैसे पता लगेगा, तो some of the word यूज कर सकता ह जैसे sealed and rigid container है, and insulated word, तो यह दो word यूज कर दिया मतलब isolated बोनना चाह रहा हो, तो इसलिए ध्यान से समझना है, हमारे जो maximum problem होंगे, वो close system से related होते हैं, या फिर open system से, isolated के very rare होते हैं, बट तीनों clear होना चाहिए, next is thermodynamic properties, तो यह दो type के होते हैं, एक होते हैं intensive और एक होता है extensive, right, intensive में invert आ रहा है, और independent में भी in आता है, तो independent of mass होता है, right, अब आप कैसे पैचानेंगे, कोई unknown quantity दे दिया है, कि वो intensive होगा या extensive, तो रफिसर का trick, very simple, 5 तरीके साब पैचान सकतो, पहला कि जो भी given है, उसको cut या divide कर दो, दो part में, अगर cut या divide करने पर, अगर वो change हो रहा है, तो extensive, और अगर change नहीं हो रहा है, तो intensive, जैसे ये marker का mass, तो अभी मालो 2 gram है, इसको मैं cut कर दूँ, तो 1-1 gram हो जाएगा, change हो गया, तो mass क्या हो जाएगा, extensive, लेकिन temperature, तो अभी मालो की 25 degree Celsius है, cut कर दूँ, तो अभी दोनो part का 25 ही रहा है, तो change नहीं हुआ, तो क्या हो जाएगा, intensive, तो पहला, जैसे आप पता कर सकते हैं, दूसरा, जिसको आप direct add नहीं कर पारें, तो वो intensive होगा, जैसे again वही, temperature, अगर इस marker का temperature 25 है, और मेरे इस hand का 30 है, suppose करो, तो दोनों को मैं अगर attach कर दूँ, तो ऐसा नहीं है कि 55 हो जाएगा, right, directly add नहीं कर पारें, तो intensive, directly अगर add कर देंगे, तो extensive, जैसे इस marker का mass 2 gram, दूसरा marker उसका mass 3 gram, दोनों को attach कर देंगे, तो कितना बोलतो हो, 5 gram, तो add कर पारें, तो add कर पाएंगे directly, तो extensive, right, तीसरा कैसे, very important, molar word अगर लगा दे पहले, या specific word लगा दे, तो वो फिर intensive में convert हो जागा, जैसे heat capacity, तो यह extensive है, लेकिन molar heat capacity, molar word लगा दिया, तो intensive हो जागा, तो किसी भी, अगर quantity के आगे, molar या specific word लग गया है, यानि per unit mass अगर वो हो गया है, तो intensive हो जाएगा, या फिर ratio of 2 extensive property intensive हो जागा, जैसे density, तो क्या होता है, वो mass by volume, mass सबका extensive है, volume भी extensive है, क्योंकि volume को भी, मानलों इसका volume, अगर 2 ml है, cut कर दूँगा, तो 1 ml हो जागा, चेंज हो रहा है, तो दोनों ही extensive है, लेकिन इसका ratio, that is density, यह क्या है, intensive है, तो इसलिए यह point का यह मतलब है, कि 2 extensive का ratio intensive होता है, और lastly, अगर किसी के last में ITY वर्ड लगा point है, trick के बेटा, इससे बाहर कोई नहीं जागा, बिजली पहचान लोगे, for example, जैसे intensive में molar heat capacity, तो वही मैं बता है, heat capacity स्रिफ बोलता तो extensive माता, लेकिन molar word लगा दिया, इसलिए क्या हो गया, intensive, molarity, देखो ITY वर्ड लगा हुआ है, इसलिए क्या हो जाएगा, intensive, right, E0 cell, EMF of the cell ये भी आपका intensive, देखो, mask आगे molar word लगा दिया, तो क्या हो जाएगा, intensive, conductivity, ITY वर्ड लगा हुआ है, again intensive, pressure, intensive, temperature, अभी समझाया, कि अगर मैं cut कर दूँ, तो भी दोनों part का temperature से मी रने वाला है, तो बस ये 5 point से इसलिए पहचान लोगे, तो intensive, density, ITY वर्ड लग गया, तो intensive, melting point, whirling point, refract index, and so on, ऐसा मैं भर सकता हूँ, right, तो आपको एक आडिया दे दिया हूँ, similarly extensive, तो volume extensive हो गया, heat capacity, gives free energy, ध्यान देना, gives free energy, extensive है, लेकिन यह पर अगर मैं लगा दू, molar gives free energy, तो फिर intensive, जैसे enthalpy, तो यहाँ पर आएगा, right, delta H, enthalpy आपका, extensive है, molar enthalpy, तो intensive, क्योंकि बता दिय हैं, आपको molar molar गर लगा दे, तो फिर, वो intensive में convert हो जागा, वैसे ही, mole, mass, volume, resistance, conductance, etc., यह सब क्यों हो जाँगे, extensive, तो I hope, मेरे strict से, आप, आपको, इसमें कोई problem नहीं होगी, और इसमें base question कैसे आते हैं, 4, 5, 10, दे देंगे, और integer tap में, पूछ ले जाते हैं, mains में, या फिर चार option करके, which is extensive, intensive property, तो आपका question अब wrong नहीं होगा, next, thermodynamic function, तो यह दो type कोते हैं, state function और path function, state function, final और initial point पे सरिफ depend करता है, like displacement, जबकि path function, path पे भी depend करेगा, like distance, जो physics मा परतो, बिल्कुल वैसे ही think करना है, तो point का important है, कि private और hugs वर्ट से आप याद रख सकतो, तो PVT, private hugs, तो यह सब state function है, that means pressure, volume, temperature, enthalpy, internal energy, geespray energy, entropy, यह thermodynamic है, यही आपका state function है, इसलिए इसमें आप delta word apply कर सकतो, बट ध्यान रहे, अगर change की बात करेंगे, जैसे delta T, for example, तो यह एक function नहीं है, स्रिफ T is a function, right, वैसे delta H function नहीं है, H स्रिफ function है, enthalpy, change function नहीं होता है, यह ध्य function होता है, उसको capital letter से दिखाते हैं, तो यह भी एक important point है, standard notation है, और delta H, delta U, जितने भी आपके state function है, उसका value 0 होगा, अगर process आपका cyclic होगा, तो क्यों, क्योंकि cyclic process नहीं होता है, जहां से आपने start क्या, फिर घुम फिर करके, वहीं पर आगे, राइट, तभी एक cycle complete होगा, त path function में, दो ही है, एक heat है, और एक work है, इसलिए इसमें आप delta word apply नहीं कर पाएंगे, तो ऐसलिए हम ऐसा नहीं लिखते है, delta W, ऐसा लिखना गलत हो जाएगा, और a small letter से इसको दिखाते हैं, यहां पर भी देख सकते हो, यह standard notation है, तो इस point का ध्यान रखना है, these are the some basic point, now next thermodynamic process, that is very important, ध्यान से समझना, isothermal word, कहीं पे भी iso word chemistry माया, उसका अंतलब होता है, same, right, therm में, therm heating का sense आ रहा है, मतलब temperature constant होगा, तो temperature constant होगा, तो change in temperature 0 होगा, इसलिए delta T 0 होगा, यह small change dt 0 होगा, अब यहां पर ध्यान से देखना है, जैसे यह curve है, तो इस curve पे मैं कोई भी point लू, व 200 Kelvin fix, तभी इसको isothermal curve बोलेंगे, right, similarly, इस curve पे अगर मैं कोई भी point लू, तो यह 300 Kelvin होगा, तो यह isothermal process होगा, but इन दोनों का difference है, इसलिए isothermal में कुछ बच्चे confuse आते हैं, कि हर चीज का same रहेगा, नहीं, किसी एक curve पे sub point का same रहेगा, लेकिन curve different करोगे तो temperature different होगा, फिर उस curve पे सबका same रहेगा, तो isothermal में यह ध्यान रखना है, और वैसे हम परहेंगे यह आगे चल करके, isothermal process में delta U and delta H, enthalpy and internal energy 0 होता है, for ideal gas, ध्यान देना, for ideal gas only, isochoric, तो volume constant होगा, delta V0 या DV0, इस case में work भी 0 होजाएगा, जो भी हम discuss भी करेंगे, आपको कभी-कभी isochoric word न लिख करके, rigid container word कहीं पर लिख दिया, तो समझ जाना है कि वो isochoric बोना चाहरा है, तो बस इसी point से पर मैं आपको concentrate करवना चाहरा हूँ, कि isothermal तो यहाँ पर लिख करके दे देगा, यहाँ पर isochoric न लिख करके, rigid word लिख दिया, तो आपको समझ जाना है कि isochoric है फिर वो, isobaric bar word आ रहा ह तो वहाँ से connect कर सकते है, pressure constant, इसलिए delta P0 या DP0, यह कैसे बोल सकता है, open container, open container है तो atmospheric pressure होगा, वो fix है, तो pressure constant, right, adiabatic process में heat constant होता है, heat 0 ने heat constant होता है, change in heat 0 होगा, यह दियान रखना, अब इसको भी 3 word से वो use कर सकता है, insulated word कहीं पर लिख दिया, मतलब adiabatic process है, isoentropic लिख दिया, मतलब adiabatic process है, या फिर thermoflasks वगरा से problem आ रहा है, मतलब adiabatic है, तो यह सब point पे ध्यान रखना, यह indirect way में बोलना चाहरा है, direct वो नहीं बोलेगा adiabatic process है, यह सब word भी use कर सकता है, और lastly, एक cyclic process होता है, that means, initial और final point से हम होंगे, इसलिए उसमें जो state function व जहां से start किया था, वहीं पर आ गया ध्यान से देखो, तो यह एक cyclic process होगा, ध्यान दे, ऐसे cyclic नहीं होगा, A से B गया, B से C गया, और A से फिर C आया, यह cyclic नहीं होगा, cyclic मतलब एक चला और एक either clockwise या anti clockwise में, फिर से वहीं पर पहुंच गया, तो cyclic process में minimum 3 process required होगा, जीरो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो depend करता है, तो I hope यह points अब आपको clear होंगे, and next, thermodynamic process जो हो सकते हैं, वो दो type की, एक को बोलते है reversible, और एक को बोलते है irreversible, तो direct यह word आपको link करके नहीं देगा exam में, और कैसे दे सकता है, slow process word अगर use कर दिया, तो इसलिए सब point प process बोला, तो भी reversible बोलना चाहरा है, जब तक question में कुछ mention नहों, और इन सब point से कुछ पता ना लगे, तो by default हम क्या मानते है, reversible process, तो यह ध्यान रखना, external pressure variable है, ऐसा word यूज कर दे, कि external pressure vary कर रहा है, तो भी वो reversal process होगा, जो driving and opposing force का difference होगा, और इस वाद वो very very less होगा, neglect कर सक करते हैं, तो reversal process होगे, इसका एक continuous graph बनेगा, that means आपको को भी graph इस step से दिखेगा, right, तो यह हम reversal process का ही बना सकते हैं, similarly, infinite step में और यह reaction ऐसा word यूज कर दिया, तो यह सब reversible बोलना चाहरा है, similarly, irreversible कैसे पहचान होगे, fast process बोल दिया, it is a fast process, तो irreversible बोलना चाहरा है, real या natural process ह तो भी irreversible है, right, external pressure कहीं पे भी यूज कर दिया, कि constant है, constant external pressure पोला है, तो मतलब irreversible process है, driving and opposing force में significant difference होगा, right, discontinuous graph होगा, that means इसका graph कैसे होगा, ऐसे मालूँ यहां से यहां आना है, तो जैसे एक dot करकर कैसे, क्योंकि आपको सिरिफ initial और final point के बारे में मालूम होता है, जबकि continuous या reversal process में हर एक point के बारे में आपको मालूम होता है, क्या हुआ है, right, हर एक point के बारे मालूम होता है, बट इसमें बस initial और final point के बारे मालूम होता है, इसलिए इसका discontinuous graph होगा, आप directly graph नहीं draw कर सकते, और कैसे आपको पैचनवा सकता है, finite step में हो रही है, तो अगर finite step में हो point सेम है, तो चाहे वो process reversible हो, या irreversible हो, formula सेम रहेगा, लेकिन जो path function है, that is heat and work, यहीं पे दिक्कत होती है, heat and work में reversible में अलग formula हैगा, irreversible में अलग formula हैगा, irrespective कि यह दोनों fit depend ना करे state function पे, तिसलिए यहाँ पे यह point का importance हो जाता है, तो अच्छे से इसको समझ लेना है, तो I hope यह पूड़ा point आपको clear होगा, अब जो हमारे पास total 6 thermodynamic quantity है, heat, worth, enthalpy, internal energy, geese energy, entropy, इनका मैं अलग-अलग calculation पूरे thermodynamics में कैसे करते हैं, वो बताऊंगा Hello everyone, कसका आए, आज के इस video lecture में मैं आपको जो trick दूँगा, उस trick से आप thermodynamics में work के calculation से आने वाले किसी भी problem को within one minute में कर लोगे इस chapter में सबसे big problem जो बच्चों के सामने आती है, कि बहुत सारे formula हैं इसमें, तो कौन सा formula कहां use करना है, ये सब जंजट से हमने बिलकुल आपको आजाद कर दिया, बिटत जो बताने जा रहा हूं, बहुत unique way में और पूरी thermodynamic में work का कहां कहां पे कैसे calculation करना है, वो आपके स क्लिरली mention रहता है, और एक chemical reaction या faith change या आपको दिख जाएगा, क्योंकि reaction आपको liquid दिख जाएगी, या faith change, solid से liquid में गया, liquid से gas में, तो वो दिख जाएगा, तो point पहले क्लिर हो गया, अब ideal gas में कैसे निकालेंगे, तो very simple, अगर pressure constant है, तो work जो हो जाएगा, P into volume final minus volume initial, इस formula से आपको work निकाल देना है, sign का भी tension नहीं लेना आपको, sign मैं बताऊंगा, वो भी अपने tricks है, तो ये निकाल देंगे, अगर pressure variable है, तो sir क्या करेंगे, तो फिर integration PDV करना पड़ेगा, जहाँ पे pressure should we functional volume में लेके आना है, ये rare हैं, बहुत कम पुझे आते हैं, सब ज़्यादा ये use होता है, तो ideal gas में ये बात हो गए, कि अगर pressure constant होगा, तो fix हो गया formula, pressure variable होगा, तो integration करना पड़ेगा, that's it, now, अगर isobaric process है, तो pressure constant हो गया, तो work वही, same formula हो जाएगा, right, iso coric work कहीं पर use कर दिया, या rigid container, तो work 0 ही हो जाएगा, tension खतम, adiabatic process में, चुकि Q 0 होगा, तो W जो है वह आपका, वो delta U, change in internal energy के बराबर हो जाएगा, ideal gas में change in internal energy कैसे निकालते हैं, nCV delta T से, nmol से, cV heat capacity at constant volume, जो generally given होता है, delta T, change in temperature है, तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं, right, और एक और यहाँ से देखो, isothermal process होगा, तो कैसे निकालेंगे, तो W is equal to nRT ln V2 by V1, आप V1 by V2 कर लो, कोई फरक नहीं परता है, इसलिए बच्चे इसमें भी confuse रहते हैं, बस दोनों को divide करना है, किसी को भी उपर नीचे लेलो, कोई फरक नहीं परता है, क्योंकि sign हम decide करेंगे, definitely फिर ऐसे भी लिख सकते है, nRT ln P1 by P2, तो यह बस आपको इस से अच्छा ट्रिक कहीं भी लगा, sign आप कैसे दोगे वर्ट का, आप question को परोगे, expansion अगर हो रहा है, expansion कैसे पता लगेगा, initial volume कम है, final volume ज़्यादा हो गया, तो पता लगे, expansion हो रहा है, यह word use कर देगा, क्या expansion हो रहा है, तो वर्ट के आगे, value के आगे, negative sign लेना परेगा इसलिए मैंने इधर negative positive कुछ नहीं दिखाया है, इसको बस पहले calculate कर लो, sign हम decide करेंगे, similarly compression हो रहा है, तो वो पता लग जाएगा, कि volume decrease हो रहा होगा, पहले ज़्यादा होगा, बाद में कम हो गया होगा, तो work क्या हो जागा, positive, तो work की value के आगे, positive से हैं रखना है, दूसरा अगर system पे work हो रहा है, ध्यान से देखो, system पे work हो रहा है, work done on system, तो फिर positive, क्या से अपको इसको, तो system को मानना है कि यह guest है, तो guest पे अगर work कर रहा है, तो positive feedback है, लेकिन work done by system, system ने work किया, तो अगर guest से work करा लिए, तो negative feedback है, तो negative कर दे रहा है, तो very simple point हो गया, system work done by system, system work कर हो रहा है तो निगेटिव बात है वर्क डन ओन सिस्टम पर वर्क हो रहा है तो अच्छी बात है पॉजिटिव फीडवेक है तो बस यहां से आप कनेट कर लेंगे पेट चेंज या क्यमिकल रेक्शन कॉंस्टेंट प्रेशर और टेंपरेचर पर होता है तो वर्क का एक ही फर्मूला है वर्क इस इकल टू डेल्टा एंजी आर्टी जहां पर आर की वैलू फिक्स है 8.314 जिसको कैलकुलेशन इजी करने के लिए 25 बाइ 3 भी उच कर सकतो टेंपरेचर ओल्वेज कैलिविन में या कभी-कभी कोश्चन में आर्टी के फर्म में ही रहने देता है डैटी जो के मैं पॉइंटीज की डेल्टा एंजी क्या है तो वेरी सिंपल डेल्टा एंजी इस टाक्यमेट्रिक कोफिशेंट अफ प्रोड़क्ट और कौन सा वाला लेना जी मतलब गैस वाला लेना को minus stoichiometric coefficient of reactant और G again मतलब gas वाला लेना है जैसे यहाँ पर मैं एक example से समझाओ जब reaction में कुछ भी mention नहीं है तो सब को gas phase मानना है वैसे भी N2 gas होता है hydrogen gas, ammonia gas तो यहाँ पर अगर मैं delta NG निकालू तो देखो stoichiometry product का पहले लेना है 2 है minus reactant में यहाँ 3 आगे और आगे वाला लेना ध्यान देना तो 1, तो total 4 हो गया तो 2 minus 4, that is minus 2 जो sign आए वो sign लेना बेटा तो यह minus 2 हो गया वैसे इस case में यह solid है X मतलब solid, तो इसका नहीं लेंगे यह solid है नहीं लेंगे, यह gas है तो इसका लेंगे तो इसका अगर मुझे delta NG निकानना हो तो always product minus reactant product में इसके आगे कुछ नहीं है तो 1, तो 1 और इधर तो solid है तो कुछ नहीं, यह 0 तो यहाँ पे 1 हो जाएगा similarly इस case में G मतलब gas, L मतलब liquid यह सब आपको दिखा देगा L मतलब liquid, G मतलब gas तो इसका अगर मैं delta NG निकालू तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो 1, पहले product का लेना है तो 1 minus क्योंकि इसका क्यों नहीं लिया क्योंकि यह liquid था तो नहीं लेना है solid होगा, तो नहीं लेना है इधर में यह liquid हैं नहीं लेना है तो minus 2 तो कितना हो गया, minus 1, तो यह delta NG आप निकाल लोगे, delta NG आगया, R और T, तो simple, phase change या chemical reaction में तो बेटा कोई tension ही नहीं है, direct एक formula है, delta NG निकालना बच्चो वाला काम है, now sir, sign कैसे देंगे, तो very simple, sign आप कैसे दोगे, अगर delta NG positive आ रहा है, positive in the sense जैसे यहाँ पे, plus N के साथ आ तो work को negative करना है, क्यों, क्योंकि द्यान से समझो, delta NG positive होना है, product में stoichiometric coefficient ज़्यादा है, gas का reactant में कम है, मतलब expansion हुआ है, और expansion में work क्या होता है, negative, point वही है, समझने का तरीका अलग है, similarly delta NG negative होगा तो, जैसे इस case में negative हुआ, यहाँ negative हुआ, तो work को क्या करना पढ़ेगा positive, क्योंकि negative होने मतलब क्या हो गया, compression हो गया, दबा दिया गया, तभी तो negative हुआ है, तो delta NG negative होगा, तो work positive हो जागा, sign positive रखना है, और delta NG zero हो गया तो sir, तो work zero हो जाएगा, तो chemical reaction में कैसे निकानना है, समझा दिया आपको, very simple, और ideal gas में कैसे निकानना है, sign हम खुद decide करे इस से बाहर कुछ नहीं है बेटा, बस यही आपको ध्यान से समझ लेना है, now next, work निकानने का एक और तरीका है, that is graphical method, और इसमें भी बच्चों को बहुत confusion रहता है, तो वो confusion अब खतम हो जागा, ध्यान से समझो, अगर आपको pressure versus volume curve given है, तो area under the PV curve will give you work, right, ध्यान देना, projection आ आपको कहाँ पे लेना है, volume वाले axis पे, जिस axis पे volume को दिखाया, उस पे projection लेना है, तो ध्यान से देखो, जैसे यहाँ पे मैंने एक graph लिया है, pressure versus volume graph, तो अगर आप ध्यान से देखो, A से B आ रहे हैं, वो कैसे पता लगा, arrow से, और A से जब B आ रहे हो, तो ध्यान से देखो volume क्या हो रहा है, X axis पे बर रहा है, क्योंकि यह origin हो गया, origin से इधर जैसे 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 जाएंगे, volume बरेगा, तो इसका उतलग यह expansion हो रहा है, expansion हो रहा है, तो work का sign क्या हो जागा, negative, पहली चीज़ तो यह हो गया, तो जो 4 option हो गया, उसमें से negative वाला answer करना है, now, कैसे, तो वो ध्यान से समझो, अगर यह isothermal process होता, तो isothermal process में area under the curve, तो ध्यान से देखो, यह पूरा area, यह area आपको work देता, लेकिन यही चीज़ अगर मालो कि irreversal process होती, तो irreversal process में आपको क्या ध्यान देना है, कि final pressure कहां प्यार हो का, irreversal होने मतलब यह initial point है, final point यह, तो pressure से एक line draw करनी है, और कहां से कहां तक, जहां से जहां तक volume का expansion हुआ है, तो final वाले में यह work है, तो वही point को मैंने समझाया, कि इस case में अगर मैं w reversible की बात करूँ, तो यह, मालो area a है, और यह area b है, तो a plus b area है, और w irreversal process अगर निकालू मैं, तो शिरिफ क्या है आपका area a है तो इसलिए आप ध्यान से देख सकते हो, कि अगर isothermal process है और expansion हो रहा है, reversal process है, तो w max उसी माएगा, that means maximum work आपको तम मिलेगा, जब reversible process हो और isothermal expansion हो रहा है, वहीं पर ध्यान से देखो, यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है, b से a पे जा रहा है, कैसे arrow से पता लगा, b से a पे मतलब volume कम हो रहा है, मतलब compression हो रहा है, तो ध्यान से देखो, अभी भी चुकी reversal process अगर होगी, तो उसका work यही रहेगा, यह वाला पूरा right, अभी भी यह work तो वही रहेगा, that is मालो यह area a माल लेता हो, और यह area b, तो work क्या हो जाएगा, reversal process का a plus b, जब compression हो रहा है तो, लेकि और कहां से कहां तक जो volume का जहां से जहां तक change हुआ है, तो यह ध्यान से देखो, यह भी work extra गिया, तो w irreversible अगर यहां पे मैं बात करूँ, तो a plus b और इसको माल लेता हो c, तो यह c area गिया, तो मैं जो समझाना चाहरा हो यही, कि अगर irreversible process है, irreversible process, तो maximum work आपको कम जब isothermal compression हो, जहां से देखो, यह compression हो रहा है, तो जब compression होगा, और maximum work चाहिए, तो irreversible process कराना परेगा, और अगर expansion हो रहा है, और आपको maximum work चाहिए, तो reversible process कराना परेगा, तो यह point ध्यान रखना है, right, तो यह समझ माया, और यह यह under the curve, यहां पे pressure versus volume, अगर कभी भी curve गिवन हो, अगर pressure यह वाला constant है, तो यह ISO बारिक हो गया, अगर यह volume constant है, तो यह ISO कोरिक हो गया, always जो होता isothermal, वो adiabatic से उपर होते हैं, पस यह ध्यान रखन होगे, क्योंकि इसमें work ज्यादा होगा, और adiabatic में work कम होगा, right, तो वही point को मैंने यहां लिखा है, कि work जो isothermal process में होगा, वो ज्यादा आएगा, adiabatic process से, एक और point that is very very important, यह सब point पर question आयो हो बेटार, बहुत important है, adiabatic expansion होगा तो, और बच्चे रटते हैं, रटना नह आप क्या बोल रहो, expansion, expansion में work क्या होता है, negative, अब यह value negative कब हो सकते हैं, n तो moles है, एक fix number है, cv, heat capacity at constant volume, यह भी fix number है, delta t को negative होना परेगा, delta t कब negative होगा, delta always final minus initial define होता है, तो यह कब negative हो सकता है, जब initial temperature ज्यादा हो, final कम हो, तो that means temperature कम होगा है, तो कभी भी adiabatic expansion होगा, तो क् cooling होगा, यह सब वर्ड यूज कर सकता है, वैसे ही adiabatic compression होगा, compression होगा, तो adiabatic है, तो q0, delta u, w के बारावर, और delta u क्या होता है, ncv, delta t, right, अब compression हो रहा है, तो work हमें मालूम है, science है, क्या positive, तो work positive का बहुँआ, जब delta t positive, delta t positive मतलब t final minus t initial positive, that means t final greater होना चाहिए, that means क्या हो है, heating हुआ है, तो यह ध्यान रखना, adiabatic expansion होगा, to cooling, adiabatic compression होगा, to heating, अगर आपको maximum work چाहिए, expansion हो रहा है, तो reversal process कराना परेगा, अगर आपको maximum work चाहिए, compression हो रहा है, तो आपको irreversal process कराना परेगा, यह ध्यान रखना, जब irreversible process हो, तो final pressure कहाँ पे गया, वहाँ से आपको एक line draw करना है, volume कहाँ से कहाँ तक change हुआ, जैसे यहाँ पे, जहाँ से देखो, तो final pressure मेरा यहाँ पे, यहाँ पे final point है, तो इसलिए यह एक line draw करना है, और दो volume के बीच में, तो इसलिए बस एतना ही हमारा work है, irreversible में, वैसे यहाँ पे, क्यासे, कि यहाँ से यहाँ के, यह final है, और volume कहाँ से कहाँ तक change हुआ है, इस point से, तो यह point और यह पूरा ऐसे कर देना है, एक आपको rectangle type का बना देना है, final pressure से लेते हुए, दोनों volume के बीच का है, तो यह ध्यान से देखो, यह तो इतना आया ही, प्लस यह वाला भी आगया, तो इसलिए work इसमें, जादा होगा, now application की बात करते हैं, तो question number one, जो की 2023 में पूछा हुआ है, किस तरह से graph दे दिया, work पूछा गया है, जूल्स में, तो दो ध्यान से देखना है, unit का भी यहाँ पे ध्यान रखना है, तो पहले तो work में one से two का निकाल लेता हूँ, work one से two का क्या हो जाएगा, ISO-barrick process है, तो volume का change, 40-20, 20 हो गया, और into pressure 1 है, तो यह हो गया 20, ध्यान दे, यह bar into liter आया है, इसको अगर मैं joules में convert करूँ, तो one bar liter is equal to 100 joules होता है, तो इसलिए 20 into 100, पलस माइनस आपको मालुमी है, क्या हो रहा है, expansion हो रहा है, तो work negative कर देना, W2 से 3 का निकालो, तो ISO-barrick process, तो work क्या हो गया, 0, उसका W3 से 1 का निकालो, 3 से 1, ISO-thermal process है, P2 by V1, आपको बता है, लगा लो, और sign तो हम decide करेंगे, अब NRT नहीं given है sir, तो one mole given है, और you know, PV is equal to क्या होता है, NRT, तो कहीं पर भी निकालो आप, either condition 1 पर निकालो, या condition 2 पर, या 3 पर, जहां पर भी one करें, तो मैं 1 पर लगाना चाह रहा हूँ, तो one पर pressure मेरा केतना है, one bar, volume वहाँ पर केतना है, 20, PV is equal to NRT, तो NRT की value मैं direct क्या लिश सकता हूँ, PV, 1 into, वहाँ पर volume केतना है, 20, आप चाहो तो, 0.2 पर भी ले सकता हो, 40 volume, बट ध्यान देना, pressure केतना यहाँ पर आकर के, 0.5, तो भाई आएगा, 20 आएगा, तो यह हो गया, LN of V2 by V1, तो 40 by 20, तो यह केतना होगा, 20, यहाँ पर ध्यान देना, natural log है, इसको log with base 10 वे convert करना है, तो 2.3, और यह log 2 केतना होता है, 0.3, तो यह सब multiply कर लो, तो यह प्रॉक्स कितना आजाएगा, अब ध्यान से देखो, तो यह 1380 के आसपास आजाएगा, क्योंकि इसको 100 से multiply करना है, जोल्स के लिए, अब ध्यान देना, यह क्या हो रहा है, compression हो रहा है, तो यह क्या हैगा, positive, वैसा में magnitude पुछा गया है, तो लेकिन ध्यान देना यहां तक, उसके बाद, total process का work, तो यह plus यह, plus यह, तो यह ध्यान देना, यह minus है और यह plus है, तो यह 2000 आप का, और 1380 जिरोटा दोगे, तो answer कितना जाएगा, 620, तो अब यह, mod के साथ बताना, यह नहीं कि सबको add कर दिया, तो यह point द्यान रखना था, ऐसे question पूछे गए, question number 2 में, 5 mole से helium gas का expand हो रहा है, again, इस वर्ट पर ध्यान देना है, मतलब work negative, but magnitude पूछ रहा है, maximum work का, तो फिर कोई बात नहीं है, isothermal process है, और maximum work, तो वो कब होगा, जब reversible process होगा तो, and reversible लिखी दिया है, 300 kelvin from 10 liter to 20 liter, तो work बताना है, तो isothermal process में work का formula, n, r, t, l, n, v2 by v1, चुकि magnitude की बात कर रहा है, इसलिए minus plus का यहाँ पर, जंजटी नहीं है, moles आपको given था, 5, r की value, 8.3 temperature 300 kelvin ln, 20 by 10 कर दो, तो यह आपका कितना जाएगा, 5 into 8.3 into 300, और यह natural log है, उसको log with base 10 में convert करोगे, तो कितना हो जाएगा, 2.3 और log 2.3, तो multiply का इससे करेंगे, वो भी द्यान से देखो, यह इसका 10 आया, और इसका 10, तो यह 0 से 0 cancel, तो द्यान से देखो कितना जाएगा, 5, 83, 3 और 23, और into में 0.3 है, तो यह द्यान रखना है, तो यह सब approach करोगे, तो आपको कितना जाएगा, 8630 के असपास, कैसे, अगर मैं इसको 80 भी लो, तो 85 the 40, 400 तो यह हो गया, और इसको 25 लो, तो into 75, और into में 0.3, तो यह अगर द्यान से देखो, तो आप इसको कितना कर सकतो, 120, 400 into 0.3 कितना हो गया, 120 कैसे है, क्योंकि इसका यह 10 से 10, तो 120, तो 120 into 75, जो कि यह प्रॉक्स कितना हैगा, यह आएगा, कभी भी आपको proper calculation नहीं करना है, क्योंकि option given है, तो आप close तक को आप पहुंच सकतो, question number 3 में, 5 moles ideal gas का था, 1 bar pressure, एतना temperature पे, expanded into vacuum, बस, यह वर्ट से देखो, खतम, अब यह इतना जो information given है, यह सब फालतू गया, कभी-कभी बच्चे, यही सब समझ नहीं पाते हैं, और वो question को गलत करका जाते हैं, कि यह सम्में से कोई होगा, vacuum में मतलब pressure 0, pressure 0 तो work 0 क्यों, क्योंकि work क्या था, PDV, तो pressure ही 0 है, तो इस टाप के question पूछे जाते हैं, now next, question number 4 में, ideal gas, expand 1 liter to 10 liter, against constant external pressure of 1 bar, तो work kilojoule में बताना है, तो यहाँ पर देखो, मैं जो points अब बताया था, आपको इसे होजा से, एक तो expansion हो रहा है, तो work negative होगा, इसलिए यह option गया, इन तीनों में से कोई होगा, 1 liter to 10, against constant external pressure, मतलब हमारा, कैसा होगा, irreversal process, तो work क्या हो जाएगा, P, delta V, मतलब volume final minus volume initial, P केतना है, 1 bar, volume final minus initial केतना हो गया, 10 minus 1, 9, तो यह 9 bar into liter होगा, 1 bar liter, 100 के बरावर होता है, तो यह केतना हो जाएगा, 900 Joule, हमें किसमें चाहिए, किलो Joule में, तो इसको divide कर दोगे, तो 0.9 किलो Joule, और चुकि expansion हो रहा है, तो negative, तो इसलिए option C, तो ध्यान से देखो, ऐसे करना है, question number 5 में, find work when 1 mole of ethane, burnt in oxygen, completely at 500 Kelvin, तो ध्यान देना है, यहाँ पर यह reaction आगया, कैसे, क्योंकि ethane को burn करना है, तो C2H6, को oxygen में burn किया, तो क्या मिलेगा, completely CO2 and water, ऐसी reaction को balance कैसे करेंगे, वो भी बता रखाओ, 2 carbon है, तो 2, 6 hydrogen है, तो यहाँ 3, यहाँ total 7 होगे, तो यहाँ 7 by 2, अब यहाँ पर, इस temperature का use है, 500 Kelvin है, इसलिए water किसमे होगा, gas phase में, CO2 तो gas में रहे गाई, O2 gas है, इथेन आपका gas है, अगर यह temperature, 100 degree Celsius, that means, 373 से कम होता है, तो यहाँ पर फिर हमें, liquid लेना परता है, इसलिए फिर delta NG में, वो नहीं आता है, तो अभी delta NG कितना हो जागा है, ध्यान से देखो, 3 plus 2, 5 minus 7 by 2, that is 3.5, और यह 1, तो 4.5, तो कितना हागया, 0.5, वर क्या होता है, रियक्षन में, delta NG, RT, 0.5, R हो गया आपका, 8.3, temperature, 500, तो इसका दोनों पॉइंट हटा दो आप, तो यह 10, यह 10, यह cancel हो गया, ध्यान से देखो, यह 25 into 83, यहाँ पर भच्चे कल्कुलेशन करते हैं, नहीं करना बेटा, ध्यान से देखो, इसको 80 लो, तो 25 और 80 कितना हो गया, 2000 का असपास, 2000 से थोड़ा ज़ादा, answer क्या हो जाएगा, A, नाउ, यहाँ पर, पलस या माइनस अगर हमें करना होता, तो ध्यान से देखो, यहाँ पर सारे पलस में देखो हैं, इसलिए अगर पलस माइनस करना होता, तो डेल्टा एंजी पॉजिटिव आजा है, मतलब एक्सपैंसन हो रहा है, तो वर्क क्या होता, निगेटिव, तो बाइदेवे वर्क आथा, निगेटिव, तो नाउ, जाते-जाते घ्यान की बात, और डेटिव वेरी इंपॉटेंट, कि यूनिट का कनवर्जन, वन कैलिवरी जो होता है, वो 4.18, जिसको कैलकुलेशन एजी करने के लिए, 4.2 जूल, या एप्रॉक्स 4 जूल लेकर भी आप कर सकतो, डिपेंडिंग, ऑप्शन कैसे गिवन है, राइट, 1.8m लीटर, जेनरली जो प्रेशर एटियम में, वालूम लीटर में, तो अगर उसको जूल्स में ले जाना हो, तो 101.325 होता है, जिसको 101.1 जूल भी ले सकतो, और कलकुलेशन को इजी करने के लिए, या 100 भी ले सकतो, वैसे ही 1.2 लीटर जो वो 100 जूल के बराबर है, तो यह ध्यान रखना है, इसलिए यूनिट में ही दिक्कत होती है बच्चों को, दूसरा वर्क कहां कहां पर 0 हो सकता है, आइसो कोरिक प्रोसेस बोल दिया, तो डेल्टा एंजी 0 हो गया, तो यह पॉइंट ध्यान रखना बेटा, इस बहुत इंपोटेंट पॉइंट है, खोज-खोज करके निकाला है मैंने, तीसरा के टी जे पाथ फंक्षन, और अगर यह पाथ फंक्षन है, तो यह पाथ पे डिपेंट तो करेगा, लेकिन एक केस में यह स्टेट फंक्षन हो जागा, और वो कौन सा, एडियावेटिक, क्यों हो, एडियावेटिक में चेंज इन हीट 0, तो डेल्टा यू इसकल टू Q प्लस W, Q 0 हो गया, तो डेल्टा यू डबलू के बराबर, चुकि डेल्टा यू आपका स्टेट फंक्षन है, और वो डबलू के बराबर हो रहा है, तो डबलू भी इस केस में क्या हो गया, स्टेट फंक्षन है, तो इसलिए ध्यान देना, वर्क, शरिफ एक ही केस में स्टेट फंक्षन हो सकता है, अदियावेटिक प्रोसेस में, अदर्बाइज, वर्क जो है, वो एक पाथ फंक्षन है, तो ये एक तरह से प्रोसेस डिपेंडेंट हो गया, किसी पर्टिकुलर प्रोसेस में, तो ये स्टेट फंक्षन हो सकता है, इन जेनरल, अब यहाँ पर जो बच्चों को कन्फिजन होता है, वो भी ध्यान से सुन लेना, अगर पुझा वर्क कीजे, तो पाथ फंक्षन, लेकिन वर्क इन एडियावेटिक प्रोसेस, तो फिर स्टेट फंक्षन, तो इसलिए ध्यान से समझें आपको पॉइंट को, और रही बात की वर्क का फॉर्मूला होता क्या है, f.s, यह आप फिजिक्स में पढ़तो हो, और वी नो कि जो प्रेशर होता है, वो फोर्स बाई एरिया होता है, तो यहाँ से फोर्स क्या ले सकतो हो, यहाँ पे लिख दो, प्रेशर इंटू अरिया, इंटू यह लेंद आपका, तो यह अरिया इंटू लेंद क्या हो गया, डीवी वालम हो गया, तो चुकि केमस्टी में प्रेशर से जादा रिलेशन होता है, फोर्स की बात ही नहीं करते हैं, इसलिए हम यहाँ पर ऐसे और फिजिक्स में ऐसे निकलते हैं तो आई होप मेरा यह परियास आपको समझ में आए होगा बेटा आप पूरी थर्मोडामिक्स में कहीं से पूछ ले आपको जो दो केस बता है वहीं से आएगा उसको अच्छे समझ लो उससे बाहर कुछ नहीं है हलो एवरिवन कसका है आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको जो ट्रिक दूँगा उस ट्रिक से आप थर्मोडामिक्स में हीट के कैलकुलेशन से रिलेटेड किसी भी परावलम को एक मिनट के अंदर में और बहुत इजिली कर लोगे तो ध्यान से देखो थर्मोडाम में हीट का कैलकुलेशन आपको दो केस में करना है एक आइडियल गैस के केस में जो कोशन में किलेली मेंसन होगा और एक कैमिकल रियक्शन या फेट चेंज में निकलना होगा चैमिकल रियक्शन आपको दिख जाएंगी और फेट चेंज भी आपको दिख जाएगा सॉलिट से liquid में जा रहा है या liquid से gas में etc. तो दोनों ही case बिलकुल अलग है इसमें confusion का कोई सीनी नहीं है तो अगर ideal gas है तो उस case में heat 99% हम first law of thermodynamic से निकालेंगे that is delta U is equal to Q plus W और कैसे निकालेंगे ध्यान से देखो अगर adiabatic process है ideal gas में तो Q आपका 0 हो जाएगा तो खतम हो गया अगर isophoric है तो volume constant है delta V 0 तो work 0 तो work यहाँ पर अगर 0 put कर दोगे तो Q क्या हो जाएगा delta U इसलिए heat at constant volume यह जो V subscript में है उसका अंतलब है constant volume पे तो heat at constant volume is equal to change in internal energy delta U और is equal to N moles हो गया CV जो आपको given होगा heat capacity at constant volume into delta T change in temperature तो यहाँ से निकल जाएगा आपका राइट और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो heat एक state function होगा क्यों क्योंकि heat delta U पर depend कर रहा है तो इस case में ही only heat एक state function है otherwise heat एक path function है right isothermal होगा तो क्या होगा तो very simple right isothermal में delta U 0 होगा चुकि temperature constant है तो delta U 0 put कर दोगे तो q किसके ब्राबर हो जाएगा minus w के और इसके बारे में calculation आपको बता दिया that means q और work का numerical value सेम होगा स्रिफ sign का difference होगा right isobaric में pressure constant होगे तो heat at constant pressure delta h enthalpy के ब्राबर हो जाएगा और enthalpy का से निकलते है मोल्स in cp heat capacity at constant pressure into change in temperature तो यहां से आप निकाल लोगा right cyclic process हुआ तो cyclic process में delta U 0 हो जाएगा right क्यों क्योंकि etj state function तो इसलिए q again किसके बारबर हो जाएगा minus of w के तो ideal gas में आपको ऐसे निकलना है एक पॉंट जो ध्यान में रखना है ideal gas के case में cp minus cv heat capacity का difference at constant pressure minus at constant volume किसके ब्राबर होता है gas constant r के ब्राबर होता है जिसकी value आपको clear होना चाहिए and cp by cv क्या होता है gamma के ब्राबर होता है right gamma क्या होता है 1 plus 2 by f f क्या है degree of freedom तो जैसे monoatomic gas like helium जतनी भी noble gas है जो single form मिलते हैं ही ऐसा o2 is not a monotomic क्योंकि o2 में 2 oxygen हो गया तो जो monotomic only one atom होंगे तो उसके लिए degree of freedom f केतना लोगे आप 3 लोगे तो यहाँ पे f3 put कर दोगे तो gamma आजागा right cp given होगा तो cv निकालना होगा और cv given होगा तो cp इस टाब के diatomic है like o2 into यह सब तो degree of freedom उसका कितना लेंगे 5 लेंगे तीन अगर polyatomic होगा और non-linear होगा like so2 तो फिर आप f केतना लेंगे 6 लेंगे और अगर मालोगी polyatomic है like co2 बट linear है right एक ही लाइन पर तो फिर f केतना लेंगे 5 लेंगे तो यह आपको ध्यान में होना चाहिए now हमने यहाँ पर sign कुछ consider ने किया उसके पीछे reason क्या क्योंकि sign हम खुद assign करेंगे कि value positive रखना या negative sign के case में very simple है एकदम simple trick से system में कोई चीज आ रहा है in तो in होड़ा मतलब gain होड़ा है gain होड़ा मतलब positive है और ऐसी reaction को endothermic बोलेंगे right system से कोई चीज बाहर जा रहा है that means loss हो होगा heat out of the system negative होगा तो sign का tension खतम हो गया chemical reaction या phase change में we know कि यह constant pressure and temperature पर होता है और constant pressure पर heat delta H enthalpy के बराबर ही हो जाता है जिसके बारे में हम पूरा calculation आपको आगे की video lecture में बताएंगे भी तो यहाँ पर हमें कैसे नहीं करना होगा heat at constant pressure पूछ ले तो that is delta H और delta H reaction के किसमें क्या हो जाता है delta U plus delta NG RT यह enthalpy हो गया internal energy delta NG कैसे निकालेंगे यह आपको work में भी बताया था stoichiometric coefficient of product जितनी भी gases part है उन सबका summation कर लो minus stoichiometric coefficient of reactant में जितनी भी gases part है उनको add कर लो right जैसे for example इस case में अगर मुझे delta NG निकाना हो तो देखो product में gas यह है यह तो liquid है तो इसका कुछ नह लेना है तो यह 3 हो गया minus इधर solid है इसका कुछ नहीं लेना है इधर यह gas है तो इसका 2 तो that is 1 मलदब product में जितने भी होंगे सबको add कर लो minus reactant में जितने होंगे उसको कर दो तो delta NG आएगा तो यहां delta NG put कर दोगे R एक fixed value है right 8.314 temperature always Kelvin में तो delta H given होगा तो delta U नहीं करना होगा या फिर delta U given होगा तो delta H नहीं करना होगा और delta H ही आपका क्या है heat at constant pressure तो यह ध्यान रखना है अगर heat at constant volume बोल रहा है तो वो delta U के बराबर है जो आप यहां से देख सकतो तो question को carefully read करना है क्योंकि इसमें बहुत ही कम आपके पास formula है exothermic reaction का मतलब क्या हो गया delta H negative और exothermic reaction का मतलब heat at constant pressure भी हो जागा तो वही delta H होगे वैसे endothermic reaction मतलब heat delta H positive right और heat at constant pressure बोले तो delta H तो कभी भी आपको ऐसा ने बुलेगा heat निकालो heat at constant pressure मतलब delta H निकालना actually दोनों सेम हो जाएंगे तो यह है आपका formula इससे बाहर कोई question ने जागा now अब हम application की बात करते हैं question number one में 4 liter ideal gas right allowed to expand isothermally word सब के ध्यान देना इसलिए मैंने बोला था कि thermodynamics में major point है basic terminology का isothermal है तो delta U क्या हो गया 0 लिख लिया करो आप into vacuum vacuum है तो work क्या हो गया 0 तो हमें क्या निकालना heat तो you know delta U is equal to q plus w delta U आपका 0 work आपका 0 तो q भी क्या हो गया 0 that's it यह इतना जो value सब गिवन है वो जस्ट आपको confuse करने के लिए next question number two में 5 moles है 293 Kelvin पे again isothermal है तो क्या हो गया delta U आपका 0 from initial pressure final pressure आपको given है against constant external pressure तो constant external pressure में work कैसे निकलता आपको बता रखाओ P external और volume final minus volume initial यहाँ पे P external आपको given है कितना 4.3 मेगा पासकल है ध्यान रखना अब volume final तो given है नहीं सर्थ तो वही आप क्या करेंगे PV is equal to nRT से volume कैसे निकल सकते है nRT by P से moles केतना था 5 R आपको R ही रहने तो temperature आपको given है 293 by एक बार pressure आपको केतना है तो 2.1 माइनस फिर से nRT by pressure केतना 1.3 अब ध्यान देना यहाँ पे यह calculation में कि आप जब निकालोगे तो 4.3 nR और T यह सब common निकल जाएगा यह 1 upon 2.1 मानस 1 upon 1.3 यह भी मेगा पासकल में यह भी मेगा पासकल में तो cancel हो जाएगे राइट तो यह approx जो आपको वो 15,000 joules के आस पास आएगा सब एसा इनिन ने पूट किया हमें कैसे निकानना वो भी ध्यान देना है कीलोजूल में निकानना हैं तो कितना हो गया यह 15 किलोजूल तो यह तो कितने अगा यह पांच मल्स का हमें एक मूल्स का बताना है question में यही सब point पर द्यान देना है क्योंकि option 1 ही आपका है इतना calculation करके 1 कर दोगे तो गलत हो जाएगा kilo joule per mole में पूछा है तो 15 kilo joule 5 का है तो per mole 1 mole का कितना हो जाएगा 15 divided by 5 that is 3 तो option कोन हो जाएगा B question number 3 में ideal gas again isothermal है तो delta U क्या कर दोगे 0 compression हो रहा है from 5 meter to 1 meter against constant external pressure तो यहाँ पर आपका work आगया कितना 4 और 5 minus 1 4 तो यह हो गया 16 अगर आप ध्यान से देखो तो यह SI unit में वो भी SI unit में तो यह work हो गया delta U 0 है तो Q ही क्या है minus of W के बराबर है anyhow next term से क्या वो रहा है heat capacity given है तो heat capacity क्या होता है moles into heat capacity into delta T तो यह आपको मालूम है कितना गया 16 moles कितना 1 mole का 1 cm आपको given था heat capacity कितना 24 और delta T वही पूचा है कि temperature of 1 mole of aluminium increases by कितने से यह increase होगा तो यहाँ से आप देख लो कितना जाएगा यह delta T आपका यह 82 दा यह 83 दा तो delta T केतना होगे आपका 2 by 3 Kelvin तो option क्या हो जाएगा A तो इस type के simple questions आप पूचे आते हैं just word का ध्यान रखना है now next question number 4 में यह इस तरह से graph given है और कुछ value given है आपको heat process C से A का बताना है तो ध्यान से देखो मुझे क्या मालूम है heat AB का मालूम है work AB का मालूम है तो you know delta U of AB अगर मैं लिखू हूँ तो वो QAB plus WAB हो जाएगा QAB आपको given है 2 और plus WAB minus है तो minus तो यह कितना हो गया minus 3 और minus होना भी चाहिए क्यों कि expansion हो रहा है तो work negative राइट तो R चुकी delta U एक state function है तो मैं लिख सकता हूँ delta U AB plus delta U BC plus delta U CA should be equal to 0 cyclic process में जा रहे है delta U AB अभी आपने निकाला that is minus 3 delta U BC आपको given है that is minus 5 plus delta U CA is equal to 0 तो यहाँ से delta U CA कितना होगे आपको 8 अब अगर CA process का आपको मालूम है delta U कितना है 8 right plus मैं साइन के साथ लेना that is equal to QCA जो हमें निकालना है plus WC आपको given है कितना है 3 तो यहाँ से Q कितना आगया plus में 5 इसलिए यहाँ पर ध्यान देना 1 minus था 1 plus था तो option B होगा right next question number 5 इस type के बहुत सारे question पूछे जाएंगे very easy होता है इससे easy कुछ नहीं होता है कह रहा है कि for which of the following delta H is equal to delta U relation क्या है बेटा एक ही है delta H is equal to delta U plus delta NG delta H delta U के बरावर का होगा जब delta NG 0 होगा check करो किसमे 0 है इसमें क्या हो जाएगा 2 minus यह 3 और 1 4 2 minus 4 तो minus 2 तो इसमें तो नहीं होगा इसमें द्यान से देखो 1 और 1 2 minus यह 2 तो यहीं 0 होगा इसलिए option B इसकेस में चेक करो तो 2 minus 2 और 1 3 तो यह कितना होगा minus 1 इसकेस में 1 और यह 2 है तो 1 minus 2 that is minus 1 ध्यान देना सब gas phase में था स्रिफ gas phase वाला लेना इसको बहुत तरीके से पूछ सकता है कहाँ पे delta H greater होगा delta U से तो यह कब हो सकता है जब delta NG greater than 0 होगा कहाँ पे delta H smaller होगा delta U से तो यह कब हो सकता है जब delta NG smaller होगे right difference between delta H delta U बताओ that is nothing but actually क्या पूछ राप से delta NG RT यह सब देख करके बच्चे डर जाते हैं difference between delta H minus delta U बताओ यह difference between enthalpy and internal energy बताओ मतलब delta NG RT आर आपको constant है fix temperature आपको given होगा delta NG तो एकदम बच्चो वाला चीज़े हम निकाल सकते हैं तो इस टाप के बहुत सारे problem मिलेंगे यह फिर आपको delta U दे देगा heat at constant volume तो delta H निकालो तो delta U plus delta NG RT कर देना है यह कभी ऐसा होगा कि यह दोनों given हो तो यह निकालो इस टाप से घुमा फिरा करके इसलिए बहुत important है और इस टाप के बहुत सारे question आपको पूछे जाएंगे ध्यान रखना delta NG में शरीफ gas वाला लेंगे तो I hope यह सब point आपको clear होंगे now जाते जाते ग्यान की बात और that is very important तीन point है कि heat इजे path function we already know but एक case में heat at constant volume delta U के बरावर है तो उस case में state function होगा इसलिए question को carefully read करना है heat पूछे तो path function heat at constant volume तो state function दूसरा it is a poor form of energy right appear at boundary only right temperature difference की वज़ों से heat create होते हैं बस यह ध्यान रखना और it is a random form of energy क्योंकि entropy में यह calculation में आता है तो यह random form of energy है statement यह theoretical type में यह point आपको काम आएंगे and point number 3 that is again important बहुत सारे बच्चे confused होते हैं heat capacity एक को बोलते हैं total heat capacity एक को बोलते हैं molar heat capacity और एक को बोलते हैं specific heat capacity बेटा आप unit से पहचान जाओगे आपको कुछ भी याद रखने जरूत नहीं unit अगर joule per Kelvin है तो वो total heat capacity है क्यों? क्योंकि heat की unit हमारा क्या है? joule बस किसी तरह joule लाना है तो इसलिए यहाँ पर formula क्या हो जाएगा Q is equal to C into delta T क्यों? क्योंकि C का unit क्या हो गया joule per Kelvin और delta T Kelvin तो Kelvin Kelvin cancel बस आपको unit से match करकर के तो यह जो heat capacity होगी वो total होगी इसलिए C delta T अगर joule per mole per Kelvin given है तो अब इस बात है mole भी हटाना है Kelvin भी तो इसलिए mole से multiply करेंगे तो N C dash delta T तो क्या हो जाएगा mole right C dash आपका Joule per mole into Kelvin और delta T Kelvin तो Kelvin Kelvin mole mole cancel तो heat का ऐसा unit Joule आ गया तो बस unit से पहचाल लेंगे तो यह हो जाएगा molar heat capacity specific में कैसे देगा Joule per gram per unit mass Kelvin इसलिए mass से multiply कर देंगे तो gram gram cancel हो जाएगा और temperature temperature cancel हो जाएगे तो सिर्फ क्या बचेगा आपको Joule बचेगा right तो यह कहला आता है specific heat capacity तो यह point द्यान रखना तो इसलिए Q C delta T भी यूज़ कर सकते है Q N C dash delta T Q M C double dash delta T but आपको मालुम है कि यह formula हम सिर्फ 1% यूज़ करते है 99% work का calculation first law thermodynamics से करते है और एक यह point द्यान रखना ISO thermal के case में heat capacity अभी से बात है क्या हो जाएगा infinity की तरफ approach करेगा और adiabatic में heat capacity 0 क्योंकि Q क्या होगी आपका 0 तो I hope यह सारे point आपको समझ में आगे होंगे अगर आप thermodynamics में heat का calculation करना है तो इस से बाहर कुछ नहीं बेटा अब आप सारे problem कर सकते हो Hello everyone कसका आए आज की इस video lecture में मैं आपको जो trick दूँँगा उस trick से आपके अंदर की सोई हुई chemistry जाग जाएगी That means we are going to talk about internal energy तो very simple है और अभी मैं जितना बताऊंगा उतना ही ध्यान रखना उस से बाहर कुछ नहीं बेटा तो आपको internal energy दो case में निकालना होगा एक ideal gas के case में question में clearly mention होगा या फिर chemical reaction और phase change में आपको निकालना होगा तो ये दोनों ही बिल्कुल different है क्योंकि ये mention होगा ideal gas question में और ये reaction आप देख करके पैचान जाओगे phase change भी आप देख करके पैचान जाओगे कि solid से liquid में जा रहा है या liquid से gas में तो सबसे पहले हम बात करते हैं अगर ideal gas के case में आपको internal energy निकालना है तो एक ही formula है अपने पास बेटा एक ही formula है delta U is equal to that is change in internal energy is equal to जिसको delta E से भी represent कर सकते है moles heat capacity at constant volume into change in temperature ध्यान रहे temperature के लिए पूट करना है CV आपको given होगा बस यही एक formula है ideal gas के case में आप निकाल सकते हो ये सब जो लिखा हमने उसका सब case लिखा है जो आप जानते ही हो for example अगर ISO thermal process है तो temperature constant delta T 0 delta T 0 तो delta U 0 तो यह कोई extra formula नहीं है वैसे ही cyclic process है चुकि यह एक state function है तो delta U 0 अगर ISO baric process है तो वही same formula ISO coric है तो work क्या हो जाएगा 0 तो delta U is equal to क्या था अपना Q plus W तो work अगर 0 हो गया तो delta U Q के बराबर है that is heat at constant volume is equal to delta U formula यहीं रहेगा अगर adiabatic है तो Q 0 हो गया तो delta U W के बराबर हो जाएगा right चुकि ideal gas के case में CP minus CV R होता है and CPY CV γामा होता है जिसको poison ratio भी बोलते है तो अगर मैं इसको put कर दूँ तो CV क्या है मेरे पास R upon gamma minus 1 इसलिए इसका एक और formula हो जाएगा N CV की जगा put कर दो यह R upon gamma minus 1 into delta T तो depending CV दे दिया है तो यह वाला यूज कर लेंगे अगर CV नहीं दिया gamma दिया है तो यह यूज कर लेंगे क्योंकि R तो fix है 8.314 joule per mole per Kelvin right N mole से delta T temperature है आप निकाल लोगे ideal gas के case में स्रीफ और स्रीफ एक formula है जिससे आप internal energy निकाल सकतो similarly phase change या chemical reaction में भी अपने पास एक ही formula delta H is equal to delta U plus delta NG RT in therapy is equal to internal energy plus delta NG RT चुकि जो भी reaction होती है वो constant pressure and temperature पोती है इसलिए एक ही formula है तो 99% question अगर delta U का phase change या chemical reaction में हैगा तो आपको यही formula लगाना है और very simple है delta H given होगा फिर आपको delta U निकालना होगा delta NG कैसे निकालते हैं यह बात हम कर रखे हैं stoichiometric coefficient of product जो gas phase वाले होंगे जो gas में होंगे right उनका लेना है सारे को sum कर लेना product वाले का minus stoichiometric coefficient reactant का कौन सा जो gas phase मों उन सब का sum कर करके minus कर देना है तो delta NG आएगा R आपको मालूम ही है 8.314 temperature T आप put कर देंगे Kelvin में धियान रखना तो यहां से delta U हो जागा कभी-कभी direct way में भी निकाल सकते हैं यह एक तरह से indirect way हो गया क्योंकि delta H मालूम होना चाहिए और question में given होता है like heat at constant pressure बोल दिया तो वो delta H ही है और आप से पूछा जाएगा heat at constant volume बता हो तो आप यह इन दोनों का difference बता हो इस टाप से बहुत सारे question आ सकते हैं direct way में कैसे निकालेंगे तो सारे product और reactant का आपको internal energy अगर given होगा तो इस stoichiometric coefficient से product के internal energy को multiply करके सबको sum कर लेना product side का minus फिर उसको reactant side से कर देना है तो यहां से direct way में सबकी value given होगी तो हम निकाल सकते हैं तो यह है आपका internal energy calculation का अब हम आपको application दिखाते हैं question number one में one mole ideal gas expand reversibly idea vertically from temperature 27 degrees Celsius work done is given to you three kilo joule final temperature आपको बताना है तो thermodynamics में सबसे major point होता है कि question को carefully read करना है कि क्या क्या given है जैसे ध्यान से देखो रफी सर कैसे कर रहे है expansion हो रहा है तो work क्या हो जाएगा आपका minus में three kilo joule per mole बस यह point का ध्यान देना है यही सब गलती होती है एक्सपेंसर में work negative reversible ठीक है adiabatic है तो q क्या हो गया 0 तो delta u आपका क्या होता है q प्लस w तो यहाँ पे delta u जो की n cv delta t होता है वो किसके बरावर हो गया w मतलब minus में three kilo joule है ध्यान दे तो thousand से multiply कर लो यह joule per mole में आगया अब यहाँ पे हमसे क्या पूछा गया है cv भी आपको given है joules में final temperature बताना है moles 1 था तो one put कर दो cv 20 delta t is equal to minus three into thousand तो यहाँ से delta t आपको कितना आजाएगा यह zero से यह zero cancel तो अब ध्यान से देखो तो minus में 150 आएगा और delta t always delta change always final minus initial होता है t final minus t initial is equal to minus में 150 final temperature पूछा है initially 27 है मतलब कितना हो गया 300 Kelvin तो यहाँ पे put कर दो तो उधर जाएगा plus तो t final कितना हो जाएगा 150 Kelvin तो यह आपका answer हो जाएगा तो वो हर एक point पे ध्यान देना है जैसे question number 2 में 2 liter ideal gas आगया it's okay fine expansion फिर से बोल रहा है isothermal isothermal जैसे बोला और क्या पूछ रहा हम से delta u तो मैं क्या बोल दूँगा 0 क्योंकि isothermal process delta t क्या हो जाएगा 0 बाकी चीज आपको पढ़ना नहीं इसलिए question को carefully read करना that's it question number 3 में cp आपको given है delta u given है heating from 300 Kelvin to 500 Kelvin moles पूछा गया था तो we know चुकी ideal गैसे यह तो cp minus cv is equal to r cp given हमे cv निकानना पड़ेगा right तो cp minus r is equal to cv तो cp आपका कितना है 20.785 minus 8.314 तो यह approximately आप कितना ले सकतो 12 के आसपास right अब delta u आपको given है that is 5000 is equal to n moles जो की निकानना ही है cv आगे आपका 12 और delta t यहाँ से आप देख सकतो कितना हो जागा 200 तो यह cancel हो जाएंगे तो आप देख सकतो 12 to the 24 24 to the 48 उसका आसपास हो जाएंगे तो n integer में कितना हो जागा 2 तो इस type के question आपको मिलेंगे similarly question number 4 इस type के बहुत सारे question है भरे पर है मैं just एक idea दे रहाँ बेटा कि एक reaction दे देगा उसका delta u दे दिया आपको at 27 degrees Celsius delta h बताओ गलती कहां कहां पर होती है delta u kilo joule में तो यह ध्यान देना delta h भी kilo joule में पूछा जा रहा है formula तो एक ही है delta h is equal to delta u plus delta ngr अब यह आपका अगर kilo joule में है यह भी अगर kilo joule में तो इसको भी kilo joule में बनाना परेगा बस यह ध्यान रखना delta ngr निकानना आपको बता है इसका 1 इसका 1 2 minus इसका 1 चुकि सारे gas page में तो delta ngr अगर मैं निकालूं तो 1 into r 8.314 t temperature किस temperature पर 27 मतलब 300 ध्यान रहिए joules में आया इसको मुझे divide करना परेगा thousand से तो यह cancel हो जाएंगे 0.3 है यह तो यह procs में 2.4 या 5 के आसपास आप ले सकते तो यह हो गया kilo joule per mole में now आप put कर दो value को तो ध्यान से देखो तो delta h निकरना में delta u minus में right तो क्या हो जाएगा minus में 59.6 और plus में delta ngr t plus में 2.5 तो अब ध्यान से देख सकते हो यह केतना हो जाएगा 57 वो भी minus में तो delta h आपका minus में 57 का असपास हो जाएगा integer tak में तो इस तापके बहुत सारे question पूछे जाएगे या difference between delta h and delta u बताओ या फिर यहाँ पे जैसे delta h पूछा है delta h देदेगा delta u बताओ या कि इस case में delta h delta u के बरावर हो जाएगा that means delta ngr t 0 होना चाहिए उसका मतलब delta ngr 0 होना चाहिए 2.4 ग्राम को बन किया गया bomb केलोरी मीटर में तो temperature rise by 298 से 300 delta h पूछा गया है ध्यान देना kJ per mol में heat capacity bomb केलोरी मीटर का ध्यान देना है kJ per Kelvin में तो यहाँ से मैं delta u निकाल सकता हूँ क्योंकि bomb केलोरी मीटर का उतलब किया हो गया constant volume पे बर करता है और we know heat at constant volume delta u के बरावर हो जाएगा और यहाँ पे ध्यान से देखो आपको cv given है cv जो है वो 20 kJ per Kelvin है unit का ध्यान रखना है तिसलिए सीफ मुझे किस से multiply करना पर लेगा delta t से केतना है वो 2 Kelvin तो Kelvin Kelvin cancel तो direct आपको delta u केतना गया है 40 kJ यह ध्यान दे 40 kJ किसका है 2.4 gram kohl का है और चुकि kohl है मतलब carbon solid में होगा oxygen gas में will give you CO2 gas कहां से अगर आप ध्यान से देखो तो delta ng इसका रहा है 0 कैसे gas का 1 और इधर gas का 1 solid का तो लेंगे नहीं तो 0 तो इसका जलब delta h ही delta u है बट ध्यान देना आपको कि delta h मुझे किसका निकाना पर mol का एक mol का अभी जो delta h आया है 40 kJ वो किसका आया है 2.4 gram मतलब आप mols निकाल सकतो 2.4 by 20 that is 0.2 mols का आया मुझे 1 mol का निकानना है तो क्या हो जाएगा delta h per mol कितना हो जाएगा 40 by 0.2 that is 200 kJ per mol तो इसमें बस unit का और जो word है उसका ध्यान रखना है तभी thermodonic question से होंगा दर्वाइज साब्धानी हटी दुरुगटना घटी similarly question number 6 में ध्यान से देखो 2.2 gram N2O cool from 310 Kelvin to 220 Kelvin causing compression 270 ml to 167 ml और आपको delta U बताना है CP आपको given है तो delta U is equal to क्या होता है Q plus W तो that means पहले मैं क्यों निकाल लूँ Q क्या हो जागा आप ध्यान से देखो CP कैसे है 100 Joule per Kelvin per mol है तो that means आपको N निकाल लेना है तो 2.2 gram था तो उसको 44 से तो moles आ गया N C given आपको 100 delta T आपको 40 तो यह आजागा आपको ध्यान से देखो इस point का यहाँ पे decimal लगा दो 0 से 0 cancel तो यह 22 से 2 times में यह 2 से 2 times में तो यह 200 Joule है आपका क्या Heat Now work कैसे निकालेंगे तो work is equal to P 1 bar है और delta V तो यहाँ ध्यान दे 50 यह ml में तो 1000 से डिवाइड क्या तो लीटर में और 1 bar लीटर क्या होता है 100 Joule के बराबर तो into में 100 कर दोंगा तब यह Joule में आ जाएगा अब cooling हुई है cooling में मतलब Heat निकला है तो यह जो होगा आपका minus में होगा और compression that means work क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा positive तो इसलिए delta U is equal to क्या था Q plus W तो यहाँ पे 200 minus 5 that is 195 Joule एंसर आएगा तो आपको ऐसे करना है point का ध्याँ लगना है question number 7 में for water at 100 degree Celsius and 1 bar delta H vaporization minus delta U vaporization की value sum constant into 10 की power 2 है तो वो value बताना है तो ध्याँ से देखो क्योंकि water को क्या किया जा रहा liquid को gas में convert किया जा रहा तो इसका delta NG अब ध्याँ से देखो 1 हो जाएगा कैसे gas का तो लेंगे इधर liquid है तो 0 delta NG अगर 1 हो गया तो delta H is equal to क्या था delta U plus delta NG RT delta NG put कर दो 1 तो ध्याँ से देखो इन दोनों का difference आई है तो delta H minus delta U इधर लेंगे तो किसके delta NG 1 मतलब RT मतलब आपको RT की value निकानना है finally तो ऐसे question होते है और आपको मालूम है 8.314 temperature 373 जो approximately 31 into 10 की पर 2 आजागा तो यहाँ पर answer कितना आजागा 31 तो यह सब चीज़ आपको ध्यान में रखना है question number 8 very important इस type के question पूशे आते हैं again यहाँ पर जो गरवरी होती है वो ध्यान से देखो क्या होता है A से B प्रोसेस है Q absorb 5 जूल है work done by gas 8 जूल है तो क्या मैं delta U निकाल सकता हूँ तो delta U AB का क्या हो जाएगा Q AB plus W AB ध्यान देना है sign AB absorb हो है heat absorb मतलब gain gain मतलब positive तो इसको ऐसी ही रखना है 5 plus W AB work done by gas मतलब system ने work किया negative feedback तो क्या हो जाएगा minus मेट तो ये कितना हो जाएगा minus 3 अब आपको B से A process का heat evolve given है तो work उछा गया तो यूनो अगर A से B का delta U जो आपने अभी निकाला minus 3 है तो B से A का क्या हो जाएगा plus 3 स्रिफ sign change हो जाएगे अगर reverse करेंगे तो right और value बाई रहेगी तो delta UBA की बात करूँगा तो वो QBA हो जाएगा plus WBA अब delta UBA कितना हो गया वो तो आपको मालूम है कि that is 3 हो चुका है क्योंकि state function है this is equal to now QBA आपको given है heat evolve हुआ है मतलब loss तो धियान देना वो minus plus WBA निकाना that is X तो यहाँ पे X कितना हो जागा आपका इधर आ जागा तो plus 6 तो यहाँ पे 6 Joule हुआ अब 6 Joule पलस ना है इसको मतलब क्या हो गया है कि work done by surrounding हुआ ऐसा भी बुला जा सकता है या फिर work done on system हुआ है system पे work हुआ है तो इस टैप के question में इस टैप के word में वो आपको फंसा सकता है तो I hope यह 8 problem से आपको कैसे calculation करना एक idea हो गया है अब आप सारे PYQ को कर सकते हो ना हो जाते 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 ग्यान की बात और that is very important कि you know internal energy is a state function और अगर question में कहीं पे bomb calorimeter word use कर रहा है that means वो simple कहना चाहरा है कि heat at constant volume है that is delta U के बरावर हो जाएगा वो तो ध्यान रखना क्योंकि bomb calorimeter constant volume पे वर करता है यह fix है similarly point number 3 और very important चुकि अगर यह एक state function है तो अगर A से B process का delta U अगर आपको मालूम है और B से A का निकानना हो तो value सेम रहेगी ध्यान से देखो value सेम रहेगी शिरिफ sign change हो जाएगी यहाँ पे चुकि plus sign था तो यहाँ पे minus आगिया है तो यह point का ध्यान रखना दूसरा वैसे अगर A से B process का delta U अगर आपको मालूम है और अगर आपने इसको किसी constant like 2, 3, 4, 5 किसी भी number से multiply कर दिया तो delta U भी क्या हो जागा multiply हो जागा ध्यान से देखना और point number 3 कि इस type के भी question पुछा सकते है A plus B gives you 2C इसका delta U given है कोई दूसरी reaction है C plus B gives you B delta U इसका given है तो इन दोनों reaction को arrange करके कोई तीसरी reaction आ रहे है तो उसका delta U बताओ तो आपको जबस देखना है कि आप क्या करो अगर मैं इन दोनों को add कर दूँ तो ध्यान से देखो arrow के आप positive set cancel होते है तो B से B cancel यहाँ पे XC है तो XC cancel होगा तो A plus D gives you C तो मैंने इन दोनों reaction को add के इसलिए delta U क्या हो जागा X plus Y तो बस इस step के बहुत सारे program पूछे जाएंगे आपको ध्यान रखना है कि आपको जो information जिस reaction का given है उस reaction को आप कैसे arrange करो जिससे कि वो main reaction आ रही है तो उससे आप delta U का निकाल सकतो और यह दो point का use कर सकतो reverse करो तो minus करना है multiply अगर करना पर रहा है तो वो भी multiply हो जाएंगे तो I hope यह internal energy आपका clear होगा अब आप सारे PYQ को easily कर सकतो Hello everyone, कसका आए? आज की इस video lecture में मैं आपको जो trick and concept दूँगा उस tricks and concept से आप thermodynamics में enthalpy से आने वाले किसी भी problem को within one minute में और बहुत easily और सही सही कर लोगे तो ध्यान से समझो जितना मैं बोड़ रहा हूँ उतना ही ध्यान रखना उससे बार कुछ नहीं है सबसे पहले enthalpy that is one type of energy तो enthalpy H क्या होता है U plus PV that means enthalpy जो है वो internal energy plus PV work का समय इसलिए अगर मैं changes लगा हूँ तो delta H is equal to delta U plus delta PV हो जागा यह जो formula है यह universal formula that means यह ideal gas में भी लगा सकते हैं आप और phase change या chemical reaction कहीं पे भी लगा सकते हैं तो यह हमारे लिए universal formula कहीं पे भी लगा सकते हैं आपको जो question पुछे जाएंगे वो दो case में एक ideal gas के case में enthalpy का calculation और एक phase change या chemical reaction में enthalpy का calculation तो very simple ideal gas के case में fixed formula delta H is equal to N CP delta T N moles हो गया CP heat capacity at constant pressure delta T change in temperature चुकि भी नो delta H, delta U, delta G, delta S हक्सवर्ट से याद कराए था यह चारो ही state function है इसलिए यह formula reversible process में भी लगा सकतो और irreversible में भी doesn't matter तो यही एक formula है ideal gas के case में that's it उसी को सब पार्ट हमने बनाया कि अगर ISO thermal होगा तो delta H 0 cyclic process होगा तो भी delta H 0 क्यों? क्योंकि state function है ISO baric में constant pressure पे जो heat होती है इस part को दिया रखना heat at constant pressure जब भी पूछा जाए that means वो आप से delta H पूछ रहा है enthalpy पूछ रहा है adiabatic process में वही लगा सकते है delta H is equal to ncp delta T isochoric में भी again same क्योंकि यह main formula है right we know ideal gas के case में cp by cv gamma होता है and cp minus cv r के बढ़ावर होता है तो delta H का एक और formula ncp delta T या gamma times of nr delta T upon gamma minus 1 और अगर आप ध्यान से देखो तो यह इतना delta U था तो gamma times of delta U तो इन सब का huge कैसे हो सकता अगर delta U given है gamma given आपको तो delta H मालूम है and vice versa तो यह point ध्यान रखना है ideal gas के case में बस इतना ही है बेटा similarly chemical reaction या phase change में चुकि जितनी भी reaction होती है वो constant pressure and temperature पर होती है इसलिए delta H delta U plus delta PV था constant pressure होने के जाए से बाहर आ जाएगा तो P delta V और P delta V क्यों हो जाएगा delta NG RT तो एक ही formula है again आपको again chemical reaction या phase change में delta H is equal to delta U plus delta NG RT इस पे हमने कई बार बात कर लिया जहाँ पे delta H जो है heat at constant pressure है जहाँ पे delta U heat at constant volume है और delta NG कैसे निकालता आपको बता रखाऊ जितने भी product वाले gases वाले होंगे उन सब के stoichiometric को आट कर लेना minus reactant के जो gas वाल होंगे उसके stoichiometric को minus कर देना है right तो delta NG निकाल लोगे R एक fix value है 8.314 Joule per mole per Kelvin temperature always Kelvin आपको put करना है तो यही एक formula है delta H निकालने के और भी बहुत सारे तरीके हैं जैसे enthalpy of formation given हो enthalpy of combustion given हो bond energy given हो यह सब हम एक separate chapter thermoconstry में discuss करेंगे एक lecture में तो इसको मैं यहाँ पर discuss नहीं कर रहा हूँ इसको पूरा में discuss करूँगा तो अब ज्यान से देख लो इससे बाहर कुछ नहीं है ग्यान की बात और that is very very important चुकि you know enthalpy is a state function इसलिए शरिफ initial point और final point पे depend करेगा और delta H is equal to delta U plus delta PV हो जाएगा depending अगर pressure constant हो जाएगा तो P delta V अगर volume constant हो जाएगा तो V delta P और अगर दोनों variable होंगे तो P2 V2 minus P1 V1 तो यह आपको clear है दूसरा जो point है very important कि A से B process का अगर delta H x kilojoule पर मोले और suppose करते हैं कि A से B reversible process है तो अगर A से B ही process हो irreversible हो तो भी delta H वही रहेगा क्यों हो? क्योंकि delta H है कि state function है तो उसको path से कुछ लेना देना नहीं है स्रिफ और स्रिफ initial point और final point क्या उससे मतलब है इसलिए reversible हो या irreversible हो delta H को कोई फर्क नहीं परता वैसे ही delta G, delta S, delta U जतने भी state function है वो reversible और irreversible path पर depend नहीं करते हैं उसका formula सेम रहेगा similarly point number 3 that is very important कि अगर A से B process का delta H x है तो B से A reverse process का value सेम रहेगा सिर्फ sign चेंज हो जागा यहाँ पर plus sign है तो यहाँ पर क्या गया minus sign तो यह ध्यान रखना है similarly अगर A से B का delta H x है तो अगर इसको किसी number से multiply कर दोगे तो यह value भी multiply हो जागी जैसे यहाँ आपने 2 से multiply किया तो यह भी 2 x हो जाएगा तो यह सब point ध्यान रखना भी use भी करेंगे very simple है सारे state function में ऐसा होगा यह भी ध्यान रखना similarly कहीं पर question में ऐसा बोले heat at constant pressure अगर इतना बोल दिया है that means वो delta H बोनना चाह रहा है indirect way में that is heat at constant pressure is enthalpy and heat at constant volume is internal energy right delta U को delta E भी लिख सकता है दोनों बात सेम है ध्यान रखना similarly point number 3 that is very important इस टाप के बहुत सारे problem मिलेंगे आपको किसी 2-3 reaction का delta H दे देगा और तीसरी reaction का पूछा जाएगा very simple आपको देखना है किस reaction को कैसे आप arrange कर लों कि यह reaction आ रही है जैसा अगर आप ध्यान से देखाऊ अगर मैं इन दोनों को add कर दूँ तो यह reaction आ जाएगी add करेंगे तो B से B cancel D से D cancel तो A plus C gives you 2C add किया तो इसका भी delta H क्या हो जागा इसका addition very simple similarly अगर मैं इसको reverse कर देता तो श्रीफ इन दोनों के plus में क्या लग जाता minus sign क्योंकि reverse कर रहे है तो यह point से ध्यान रखना है काफी बार use क्या गया और बहुत easy होते है इसमें कुछ confusion का scene नहीं है एकदम easy है तो I hope यह clear होगा अब हम application की बात करते है now application में question number one में आपको यह 4 reaction given है और इस reaction का delta H कूछा गया मैं हर type का एक-एक problem करा देता हूँ इस type के बहुत सारे problem आपको PYQ में मिल जाएंगे तो ध्यान से देखो हमें man reaction को target करना है H2O हमें left side में चाहिए reactant side में जबकि यहाँ पे H2O product side में तो इस reaction को ultra करना परेगा तो इसलिए इसमें minus लगा हुआ है ultra करेंगे तो एक और minus sign तो plus में हो जाएगा तो उस reaction का delta H आपको हो जाएगा 242 उसको अद हमें H right side में चाहिए OH right side में तो यहाँ H right side में है और यहाँ OH right side में मतलब इस reaction को ऐसे ही रखना है बट यहाँ पे H का coefficient 11 चाहिए जबकि यहाँ पे केतना है 22 इसका अद आप इस reaction को 2 से divide करना परेगा तो आप 2 से divide कर दो तो वो delta H केतना हो जाएगा आपका दियांसे देखो तो 39 और इस reaction को भी 2 से divide करना परेगा तो इस reaction का delta H केतना हो जाएगा 218 अब अगर मैं ऐसे करके add कर दूँ तो मुझे यह reaction मिल जाएगी तो इसलिए answer केतना हो जाएगा आपका 499 तो इस reaction का delta H केतना हो जाएगा 499 ऐसे करना पेटा एकदम simple way में और बहुत सारे ऐसे question मिल जाएगे just मैंने एक type लिया वैसे ही इस type के question में आपको बहुत सारे मिलेंगे 17 gram ammonia completely vaporize हुआ तो इस temperature पे और एतने बार pressure पे तो enthalpy change आपको given है 23.4 kilojoule per mole तो enthalpy change for vaporization of 85 gram का बता हो इस type के बहुत सारे मिल जाएगे ध्यान से देखना ये pressure ये temperature इन सबका कोई यूज नहीं है कभी कभी question में बहुत सारा information भी दे सकता है इसलिए बच्चे इसमें भी confusion रहते हैं इसका यूज ही नहीं किया उसने मतलब नहीं हमें delta H given है enthalpy लेकिन ध्यान दे कितने 17 gram ammonia का 17 gram ammonia का मतलब क्या हो गया 1 mole right कैसे 17 by 17 तो 1 mole का आपको given है तो कितना है delta H 23.4 kilo J ये 1 mole का हमें कितना पुझा गया 85 gram तो moles निकाल सकते हैं 85 by 17 तो कितना हो गया 5 moles तो अब देखो ये बच्चो वाली चीज हो गए कि नहीं 1 mole का अगर 23.4 है तो 5 moles का क्या हो जागा 5 into 23.4 that is 117 kilo J ये हो जागा answer तो इसलिए question को carefully read कर लेना mass is given हो तो वो उतने का है तो next mass given हो तो most निकाल लो उसका केतना होगा simple unitary method use करना है क्यों क्योंकि ये सब कैसे है state function question number 3 में आपको 298 के लिए पर delta H fusion of X is given to you and delta H vaporization of X is given to you delta H sublimation निकालना है तो you know sublimation मतलब क्या हो गया कि X solid को X gas में ले जाना है इसका निकालना है तो इसको हम indirect way में भी ले जा सकते हैं कैसे X solid से पहले क्या निकाल लेंगे X liquid that is fusion जो आपको given है 2.8 फिर X liquid को X gas में that is vaporization given है 98.2 चुकि delta H, delta U, delta G, delta S ये सब state function है तो ये path पे depend ही नहीं करता है तो solid to gas हम ऐसे भी जा सकते हैं या solid to gas ऐसे भी जा सकते हैं दोनों का delta H, same होगा इसलिए delta H केतना हो जागा 101 तो इस टाप के question आपको मिलेंगे Question number 4 में heat of combustion of ethanol given to you at constant pressure heat at constant volume बताना है at 27 degree Celsius और calorie में तो ध्यान दो पहले point पे combustion ethanol का लिखना है तो C2H5OH चूकि ethanol alcohol है liquid phase में मिलेगा इसलिए L रखना है क्यों? क्योंकि 27 degree Celsius है plus O2 gives you CO2 plus water water भी आपका क्या रहेगा liquid में क्यों? क्योंकि 27 अगर 100 degree Celsius होता है तो इसको फिर gas में रखना पड़दा तो यह सब point पे ध्यान देना है reaction balance करना है 2 carbon है तो 2 आपको 4 वर्ड बता रखाऊ फिर hydrogen यहां total 6 है तो यहां 3 इधर oxygen 4 और plus 3 7 हो गया है जबकि इधर already 1 है तो यहां पे हमें कितना लेना पड़ेगा? 3, 6 और 1, 7 और इधर 4 और 3, 7 तो यह reaction balance होगे इसलिए इसका delta NG निकाल लो delta NG कितना होगा ध्यान से देखो अब यह liquid है इसका नहीं लेंगे यह gas होगा carbon dioxide तो 2 minus इधर यह gas होगा तो 3 यह liquid है नहीं लेने तो यह आगया minus 1 नाव हमारे पास formula क्या है delta H is equal to delta U plus delta NG RT अब ध्यान से देखो question में point क्या बिंसन है इधिनल का constant pressure पे constant pressure पे जो heat होता वो delta H होता वो कितना है minus में 3, 2, 7 kilo calorie हमें किस में निकानना है calorie में तो into में 1000 इसको कर दो is equal to delta U आपको निकानना ही है delta NG minus में 1 है R की value 2 calorie temperature 300 तो आप यहां से देख लो delta U आ जागा minus में 3, 2, 7 triple 0 plus में यह कितना हो जागा आपका 600 तो यह कितना आ गया ध्यान से देखो 3, 2, 6, 4, double 0 minus में यह हो गया आपका answer तो आपको ऐसे करना और question को बेटा ध्यान में रखना है समझना है कि इस टापका बहुत सरा question पूछा जा सकता आपको यहां पर जैसे इस reaction का delta H minus delta U की value बताओ तो सिर्फ क्या हो जाता delta NG RT या difference between heat at constant pressure minus heat at constant volume बताओ इस टाप से पूछ सकता है या delta H, delta U में कौन बढ़ा होगा तो formula जो है वो यही है और इसको different way में पूछ सकता है क्यों क्यों क्योंकि इसमें unknown क्या है delta H, delta U, delta NG और T राइट तो एक fix value है temperature भी almost reaction का fix ही होता है तो इन चारों में से कोई 3 दे करके 4 पूछ सकता है इसलिए आपको careful रहना है question number 5 में internal energy change when 90 gram water undergoes complete evaporation और आपको delta H vaporization given है that means water liquid से water gas इसका delta H आपको given है 41 kilo joule per mole यह ध्यान रखना है एक mole का given है तो again y formula delta H is equal to delta U plus delta NG RT इस case में delta NG केतना हो गया 1 हमें क्या निकारना internal energy तो delta U क्या हो गया delta H minus delta NG RT 1 है तो 1 into R 8.314 T temperature 373 और ध्यान दे इसको 1000 से divide करना पढ़ेगा क्यों क्योंकि delta H kilo joule में तो यह आप करोगे तो एक प्रॉक्स में आ जागा 38 kilo joule per mole और कुछ बच्चे यही पर answer कर देते हैं यह तो बेटा 1 mole का हुआ आप से पूछा गया 90 gram water का मतलब 5 moles का तो इसलिए delta H for 5 moles कितना हो जाएगा 38 into 5 that is 190 के असपास तो आपको यह चीज़े ध्यान में रखने हैं कि कभी इसमें question को carefully read करना और question पर concentration बनाने रखना यही सबसे धा important है thermodynamics में next question number 6 में enthalpy change on freezing of 1 mole of water at 5 degree Celsius to minus 5 degree Celsius और option आपको given थे delta H fusion given है heat capacity at constant pressure water liquid का और solid का given है तो ऐसे question को बच्चे देख करके छोड़ी देते हैं देखो बेटा कैसे करना simple trick से यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि 5 degree Celsius में मुझे कहा जाना minus 5 degree Celsius में तो पहले मुझे कहाँ पर जाना परेगा 5 से 0 degree Celsius में जहाँ पर water equilibrium में होगा किस के साथ liquid and solid का equilibrium होगा तो आप पहले तो हमें 5 से 0 चला जाओंगा 5 से 0 में डेल्टा हेच क्या हो जाएगा मोर्स 1 है तो CP into डेल्टा T यही था डेल्टा हेच का formula CP डेल्टा T अब यहाँ पर ध्यान से देखो तो आप कैसे निकाल सकते हैं CP आपको given है 75.3 और डेल्टा T कितना हो जाएगा 5 ध्यान दे यहाँ पर यह किलो जूल में और यह जूल में बस यूनिट सब का दियान देना है तो इसको मैं 1000 से डिवाइट करूँगा यह कुछ भी value आएगी राइट दियान से समझो similarly डेल्टा हेच मैं अगर 0 से माइनस 5 का निकालूँ तो उसके लिए भी CP आपको given है 36.8 into 5 और अगर 1000 से डिवाइट करूँगा तो इसकी भी कुछ ना कुछ value आएगी और हमें यहाँ से यहाँ तक का निकालना है तो क्या क्या हो जागा ध्यान से देखो कि आपका यह वाला value जो सम माल लेता हूँ यह X यह वाला value Y तो X plus Y plus जो बच्चे गलती करते हैं यह 6 किलो जूल यह भी होगा क्यों क्योंकि यह वो कैसे जहाँ पर पूरा liquid solid में convert होगा right, enthalpy of fusion तो यह होगे, तो हमारा जो भी answer होगा वो 6 से ज़्यादा होने वाला है द्यान से देखो option ऐसा एक ही है इस टाप के बहुत सारे मिल जाएंगे यह एक reaction given है, difference between delta H and delta U तो we know delta H is equal to delta U plus delta NGRT right, difference मतलब क्या हो गया, इधर लिया और delta U को यह पूछा जा रहा है, यह किसके बराबर है delta NGRT, तो indirect way में delta NGRT पूछ रहा है delta NG में निकाल सकता हूँ, yes कितना हो जाएगा, 1 minus इधर 1 और plus half, right तो कितना हो जाएगा, minus में 0.5 तो इसलिए क्या हो जाएगा, minus में 0.5 RT, ऐसे दे सकता है या फिर और कैसे दे सकता था कि delta H greater है delta U से, ऐसा 4 option बनातेगा, तो यहाँ पे ध्यान से देखो, तो delta H, delta U में से कुछ minus करने सा रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, कि यह wrong हो जागा, इसका मतलब delta H से बड़ा है delta U, ऐसे पूछा जा सकता है तो बहुत सारे पूछने के तरीके हो सकते हैं, what problem दे सकता है तो आपको किरली यह सब idea होना चाहिए जाते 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 ज्यान की बात और that is very important, इस टाइप से भी आपको question दे सकता है, यह 5 आपको reaction दे दिया, और केतनी reaction endothermik है, endothermik होता है जिसमें heat की requirement हो रहा है, तो ध्यान से देखो कैसे समझना होता है, यहाँ पर I2 gas 2I में, मतलब iodine, iodine का bond break करोगे, तभी यह 2I मिलेगा, तो जब भी bond को break करना है, तो अभी साथ हमें energy देना परेगा, हमें जोड लगाना परेगा, जैसे इसको break करना है, तो हमें work करना परेगा, energy देना परेगा, तो इसलिए यह endothermik हो जागे, heat चाहिए, तो इस टाइब के conceptual आपको question पूछे जाएंगे, similarly, यहाँ पर carbon को burn कर रहो, तो carbon को जब भी burn करेंगे, तो heat release होगी, जहाँ पर भी carbon बन होता है, तो आप दूर भागतो, क्योंकि exothermik होता है, तो यह endo नहीं होगा, dissolution of ammonium chloride, चुकि यह weak base और strong acid से बनावा salt है, तो that means weak salt होगा एक तरीके से, तो इसको break करने के लिए, या dissolve करने के लिए, हमें extra energy लगाना परेगा, तो यह endo thermic हो जाएगा, तो option हो जाएगे 4, तो यह चीज़ point में ध्याँ लखना, question number 2, कभी-कभी heat capacity है, वो function of temperature given होगा, तो हम enthalpy कैसे निकालेंगे, very simple dh is equal to होता है n cp dt, differential form में, इसी को integrate अगर कर देंगे, तो delta h आजाएगा more से n constant है, निकाल गया, cp delta t का integration होगा, अब यहाँ पर आप put कर देंगे n बाहर रहेगा, cp आपका 23 plus 0.01 into t है, तो integration आपको मालूम है क्या हो जाएगा, n 23 t plus 0.01 t score by 2, और आप limit बैठा देंगे, कहाँ से कहाँ तक है, ध्यान से देखो, 300 से 1000, तो नीचे में 300, उपर में 1000, और यहाँ पर put कर देंगे, तो n 3 mol से, यह 23 times of t, 1000 minus 300 केतना होगा, 700 ध्यान देना, कि हमें जो पूछा क्या answer वो, कीलो जूल में सब अप्षन है, तो divided by 1000 करना नहीं भूलेंगे, right, plus, यहाँ पर इसका कैसे करोगे, तो यह 3 इसमें भी multiply रहेगा, right, और यह 0.01, 1000 का square by 2, minus 300 का square by 2, यह सब calculate करोगे, तो approximately कितना जाएगा, 62 के असपास आपको answer आजाएंगे, कैसे करेंगे, वो भी ध्यान से देखो, यहाँ पर यह 2 0 से 2 0 के answer, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो, तो 23, 69 मतलब 70 हो गया, तो 77 दो 49, तो और रेड़ी यह 49 है, right, यह वाली value, कैसे, तो ध्यान से देखो, यह हो गया, 70 into 7 by 10, तो यह 49 है, तो यह option गया, यह option गया, यह option गया, तो यह होगा, कभी भी आपको पूड़ा calculation नहीं करना होता बेटा, रफी सर की तरह think करना पड़ेगा, तो I hope पूड़ा यह delta H आपका clear होगा, इससे बाहर कुछ नहीं है, आप यह सारे problem को अच्छे से समझ लेना, और इसी type के problem आपको आने वाले exam में जरूर आएंगे, Hello everyone, कसकाई, आज की इस वीडियो lecture में मैं आपको जो tricks and concept दूँगा, उस tricks या concept से आप thermodynamics में entropy से आने वाले किसी भी problem को बहुत easily और within one minute में कर लोगे, तो अभी मैं जो बताऊंगा, उसको ध्यान से सुनना बेटा, और लिख लेना, इससे बाहर कुछ नहीं है, तो सबसे पहले, what is entropy? entropy का मतलब हो गया, measure of randomness, या फिर disorderness, कहने का simple सा मतलब है, कोई molecule, compound या system में कितना disorderness है, कितना easily वो move कर सकता है, जैसे for example, gas के entropy सबसे ज़ादा होगी, क्योंकि gas के molecule easily move कर सकते हैं, उससे कम entropy liquid के होगी, और सबसे कम solid के होगी, जब समझने के लिए, यह point का entropy, entropy का universal formula क्या है, तो ds is equal to dq reversible by t, उसके बाद यह integration का sign है, क्यों? क्योंकि हमें change चाहिए, तो delta s हो जाएगा, ध्यान देना, यहाँ पर जो heat लेना, आपको वो कौन सा लेना है, reversal process का only, irreversal का आप नहीं ले सकते, तो इस point पर ध्यान रखना, कभी कभी 4 option दे करके, which is correct या which is incorrect formula, तो भी पूछा जा सकता है, तो heat reversal process का लेना है, तो यह आपका हो गया, अब इसके दो part बनेंगे, अगर temperature constant है, तो यह तो बाहर आजागा, integration से, और dq reversal का integration q हो जाएगा, तो delta s is equal to q reversal by t हो जाएगा, तो यह तो बहुत easy हो जागा, अगर temperature constant नहीं है, temperature vary कर रहा है, तो फिर आपको, heat reversal process का, उसको as a function of temperature लेके आना परेगा, फिर integrate करना परेगा, तब जाकर क्यों होगा, बट हम यह नहीं करेंगे, मैं आपको direct formula बताऊंगा, उससे आपको किसी problem को कर सकते हो, तो यह हो गया basic point about entropy, entropy का calculation, चाहे वो NEET का exam हो, या JEE का, आपको दो part में पूछा जा सकता है, एक ideal gas के case में आपको पूछा जा सकता है, और एक phase change और chemical reaction में पूछा जा सकता है, तो ideal gas के case में very simple है, change in entropy, delta S is equal to N, moles हो गया, CV, heat capacity at constant volume, ln मतलब natural log है वो, और T final by T initial, मतलब final temperature by initial temperature, plus N moles हो गया, R constant है, gas constant 8.314 Joule per mole per Kelvin देना आपको, again ln natural log है, V final by V initial, तो यह formula आपका भी उज़ करेंगे जब, volume और temperature given हो, उसी entropy को निकानने का एक और formula है, NCP मतलब heat capacity at constant pressure, ln T final by T initial वैसा ही है, NRLN, यहाँ पे ध्यान देना, volume final उपर में था, यहाँ पे pressure initial उपर मोगा, क्यों? क्योंकि volume and pressure, inversely related होते हैं, तो जब pressure और temperature given होगा, तो आप यह formula यूज करेंगे, ideal gas के case में, entropy निकानने का बस यही formula, अब इसके different सब पार्ट हम बना सकते हैं, depending on the condition, for example, अगर isothermal बोला, तो temperature constant, तो यह वाला term zero हो जाएगा, तो सिर्फ क्या बच जाएगा, n, r, l, n, v final by v initial, या फिर n, r, l, n, p, initial by p final, depending कि आपको question में क्या given है, वो यूज कर सकते हैं, similarly, iso बारिक हुआ, तो pressure constant, यह zero हो जाएगा, तो सिर्फ क्या बच बच जाएगा, n, c, v, l, n, t final by t initial, similarly, iso correct, तो volume constant हो जाएगा, यह zero हो जाएगा, तो क्या बच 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 जाएगा, n, c, v, l, n, t final by t initial, अगर adiabetic process है, तो q ही zero हो गया, और q zero हो गया तो, sv zero हो जाएगे, delta sv zero हो, तो इसलिए ध्यान देना, कि ideabetic process ही क्या है, आइसो इंट्रोपिक, but the condition is कि हमने heat console या reversal होला, तो adiabatic reversible process जो है वो, आइसो इंट्रोपिक process होगा, तो यह ध्यान रखना और cyclic process में भी delta S0 क्यों हो, क्योंकि it is state function, तो यह sub part हमने बना दिया, formula हमारे पास एक ही है ideal gas का जैसे question है आपको यहां से think करना बेटर similarly, अगर हमें phase change में पूछा जाए, तो we know phase change होता है, वो constant temperature and pressure पहोता है, इसलिए temperature constant होने को जैसे बाहर निकालेंगे तो यह formula लग जाएगा, तो delta S जो हो जागा, वो heat at constant pressure by temperature हो जाएगा और heat at constant pressure किसके बरावर हो जाता है, delta H के, enthalpy by temperature तो यह बहुत जादा यूज होंगे आपको जब भी phase change होगा तो entropy हो जागा वो delta H by T हो जाएगा अब वो phase कहाँ पहो जाएगा, अगर fusion हो जाएगा तो delta H fusion by T हो जाएगा vaporization में हो जाएगा, तो delta H delta G, gives free energy is equal to delta H minus T delta S इसके बारे में हम आगे की video lecture में बात करेंगे तो यहाँ सबसे क्या हो सकता है delta G दे दे, delta H दे दे, तो आपको delta S पूझा जा सकता है, तो इस formula से निकारना है चुकि equilibrium पे delta G 0 होता है, तो यह point जहाँ भी रखना है वैसे इसके बारे में हम detail discuss करेंगे आगे की video lecture में, तो delta G 0 हो जागा, तो delta H क्या हो जागा delta H by T, तो यह एक use कर सकते हैं, समझगे बात यहाँ फिर delta G, delta H दे दे तो यहाँ से delta S निकाल सकते हैं यह एक indirect method है, directly कैसे निकालेंगे, तो यह point number 2 से delta S reaction का निकालना हो, तो same वैसे ही, जितने भी product है उन्सका stoichiometric coefficient को multiply कर देना है, उस product के molar entropy से, एक mole का entropy आपको given होगा, उसके stoichiometry से multiply करके, सारे product का sum कर लेना, minus वैसे ही, reactant में जो जो होंगे उसके stoichiometry और उसकी molar entropy आपको question में given होगी उन दोनों को multiply करके sum कर लेना, मतलब add कर लेना और product में से reactant को minus कर देना, you will get entropy तो इस पे base भी problem आते हैं इस पे तो रहते ही बेटा, इस पे भी रहते हैं और ideal gas पे भी तो अब मैं सब का आपको एक-एक problem कैसे करना है application में बताता हूँ now some of the important point again that is very very important ideal gas के case में अगर मैं बात करूँ temperature अगर increase हो रहा है तो अभी सी बात है, randomness क्या होगा increase होगा, क्योंकि molecule आपका क्या होंगे, दूर दूर भागेंगे similarly pressure अगर increase होगा तो molecule closer आएगे, तो randomness क्या हो जाएगी कम हो जाएगी, तो ये ध्यान देना volume increase होगा, तो आपने ज़्यादा space दे दिया, move करने को तो entropy बढ़ जाएगी, modes बढ़ाएगे तो number of particle बढ़ा, तो randomness बढ़ेगी तो ये point जान में रखना similarly adiabatic reversible process जो होता है, वही isoentropic process भी हो जाएगा, क्योंकि Q जो हो गया, वो 0 हो गया तो delta S भी 0 हो जाएगा, इसलिए इस point पे ध्यान रखना है, next point is delta S, integration DQ by T था, right, और DQ को क्या लिए सकते हैं, MS DT और by T, M तो आपका mole या mass हो जागा, जो 12 जागा, S, जो specific heat है, तो वो भी 12 जागा, constant ही रहता है, mostly, तो DT by T L and T हो गया, अगर limit put कर देंगे, T initial से T final, तो L and T final by T initial, तो ये भी हम use कर सकते हैं, इस point को आपको ध्यान में रखना है, now, phase change या chemical reaction में आप कैसे पता करेंगे, delta S positive होगा, negative होगा, तो very simple, अगर delta NG negative है, तो delta S भी negative होगा, delta NG positive है, तो delta S भी positive होगा, delta NG कैसे निकालता, आपको मालूम है, stoichiometric coefficient of product, gas वाला सबका add कर लेना, minus stoichiometric coefficient of reactant, gas वाला, उसको minus कर देना, right, but अगर delta NG 0 है किसी reaction का, तो delta S कुछ भी हो सकता है, greater than 0 भी, smaller भी, और 0 भी हो सकता है, तो we can't say anything, वो depend करेगा कि आपको reactant product की value क्या given है, उसके according मिकालना परेगा, but इन दोनों case में sure है, तो यह point का ध्यान लोकरना, और entropy ही कैसी quantity है, जिसका absolute defined है, क्योंकि we know at 233 degree Celsius, या फिर 0 Kelvin पे, जो entropy होता है, वो 0 होता है, तो इसलिए इसका absolute भी defined है, और change भी defined है, but rest जो बचे हुए है, thermodynamic quantity, like enthalpy, internal energy, gift energy, इन सबका absolute defined नहीं है, always हम change defined करते हैं, जैसे potential energy, absolute नहीं defined है, कोई reference लेता हो, तो उसके respect में बात करते हैं, तो वैसे यहां पे बटी है absolute defined है, तो यह some of the important point है, अब हम application की बात करते हैं, question number 1 में 30.4 kilo joule of heat is required to melt 1 mole of NaCl, delta S at melting point is given to you, joule per Kelvin में है, at 180 M, melting point NaCl का बताना है, तो ध्यान से देखो, question को पर के आपको समझ में आ जागा, कि ideal gas का है, phase change का है, chemical reaction का है, यहां पे melting point के बात क्या है, तो phase change है, that means NaCl solid जो था, वो किसमें जा रहा है, NaCl liquid में, यह हो गया melting point की बात, तो एतना joule of heat is required to melt 1 mole of NaCl, तो आपको क्या क्या given है, delta H given है, केतना हो गया, 30.4 kilo joule, ध्यान देना यह है, kilo joule में, और आपको क्या given है, delta S b given है, केतना, 28.4 joule से, यह ध्यान देना है, चुकि यह जो reaction होगी, solid से liquid वाले equilibrium पे होगी, right, equilibrium maintain रहेगा, तो equilibrium पे delta G, 0 होता है, या फिर आपको phase change बता रखाऊं, क्योंकि यह constant pressure and temperature पे होता है, तो delta S क्या हो जाएगा, delta H melting point वाला, by temperature T, right, तो आप को यह delta S given है, केतना, 28.4 is equal to delta H melting given है, बस unit का ध्यान रखना, यह kilo Joule में है, तो into 1000 करना परेगा, by temperature T, तो यह T नहीं करना थो, क्या हो जाएगा, 30.4 into 1000 divided by 28.4, यह cancel हो जाएगे, तो यह आजाएगा, 1070 Kelvin, तो देखो, ध्यान से, ऐसे question को करना है, question number 2 में, entropy of certain substance is increased by this, यह entropy given आपको, that means, delta S आपको given है, 0.836 Joule per Kelvin, और on adding, reversibly, यह word, यूज करना परेगा, इतना Joule of heat, that means, क्यूँ आपको, reversal process का given है, कितना, 0.344 Joule, at constant temperature, T constant है, तो फिर again हम, direct use कर सकते हैं, delta S is equal to Q reversible by T, right, क्यूंकि, constant है, तो integration से बाहरा जाएगा, और DQ reversal का integration, Q reversal हो जाएगा, इसमें सब given है, पूछा क्या है, temperature, तो again, T is equal to क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, Q reversible by delta S, Q reversible आपको given है, केतना हो गया, 0.3344 by 0.836, अगर अब ध्यान से देखो, तो इस point से अगर यहाँ, यह करोगे, तो यहाँ पर यह होगा, अभी यह नीचे वाला बढ़ा और यह छोटा है, तो यह तो हो नहीं सकता था, और यह 8, 4, the 32 आएगा, that means 0.4 Kelvin, ऐसा नहीं के आपको पुरा solve करना है, ध्यान से देखो, मैं कैसे करता हूँ, तो option D हो जाएगा, next question number 3 में, entropy change of isothermal reversal expansion of 2 moles of ideal gas, from a volume of 10 decimeter q to 100 decimeter q, at 27 degrees Celsius, तो question को पर के समझ माग गया, क्योंकि यहाँ पर clearly mention कर दिया ideal gas है, और उसका entropy change नहीं करना है, ध्यान दे, isothermal है, तो delta S क्या हो जाएगा आपका, और volume given है, तो N, R, LN, V final by V initial, यहाँ पर put कर दो, N केतना most 2, R केतना हो गया, 8.314, natural log है, इसको log with best 10 में ले जाएगे, तो 2.3 multiply होगा, और log of volume final केतना हो गया, 100 by 10, तो यह log 10 1 हो जाएगा, इसलिए 2 into 8.314 into 2.3, आप पुड़ा calculation नहीं करना है, ध्यान से देखो, यहाँ तक तो अगर आप ध्यान से देखो, तो यह 16.6 into 2.3 हो जाएगा, मतलब यह 35 से जाएदा आने वाला कैसे, क्योंकि 16 to the 32 तो वो गया, और 16 to the 48 जो प्लस 5 आ रहा है, तो 37 मतलब 38 के आसपास वाला, तो option D हो जाएगा, आपको पुड़ा calculate नहीं करना है, similarly question number 4 में, 1 mole है, ideal gas at this temperature, in 2 liter vessel में रखा हुआ है, ध्यान से देखो, तो क्या कहा रहा है, undergoes isothermal reversible word लगाना है, क्योंकि heat हमें, reversible process का चाहिए, expansion of 2 liter to 3 liter, against a constant pressure of this, तो delta S surrounding बताना है, तो again वह हो गया, delta S अगर मैं निकालना चाहूँ, तो very easily निकाल सकता हूँ, चुकि यह isothermal है, तो same वह volume given है, तो N, R, LN, V final by V initial, moles 1 है, R, 8.314 है, LN of V final is 3 by 2, तो 1 into 8.314, natural log को log with best 10 में, तो 2.303, right, और log 3 minus, क्या हो जाएगा, log 2, log 3 आपको मालूम है, 0.48 log 2 होता है, 0.30, तो यह कितना आजाएगा, द्यांसे देखो, 8.314, 2.303 into 0.8, अब इसको, आपको nearest integer में बताना था, यह procs में यह answer आजाएगा, आपको nearest integer में 3, तो इसका answer केतना हो जाएगा, 3, तो यह ideal case पर बेस, इस टाप से आ सकते हैं, question number 5 में, A gives you B, at 300 Kelvin, delta G is reaction का given था, और delta H given था, ध्यान देना, kilo Joule में था वो, delta S Joule per mole per Kelvin में, unit का ध्यान रखना है, तो reaction के case में आपको बता रखाऊ, delta G is equal to, del H minus T delta S, delta S आपको निकानना, बाकी value given है, delta G केतना है, ध्यान से देखो, minus में 49.4 into 10 की power 3, kilo Joule में तो Joule में में लिए आया, is equal to, delta H आपको given है, 51.4 into 10 की power 3, kilo Joule में था, तो Joule में लिए आया, minus में T, temperature आपको 300, और delta S, तो यहां से निकान जाएगा delta S, तो आप अगर अब ध्यान से देखो, तो यह कितना हो जाएगा, 51 और 49, 100 और यह 0.8, तो यह minus में, 100.8 into 10 की power 3, right, is equal to minus में 300 into delta S, तो यहां से delta S कितना हो जाएगा, 100.8 into 10 की power 3 by, right, तो यह प्रॉक्स आपको, इसको 100 ले सकतो, right, तो यह 2,0 से इसका, चाओ तो इधर cancel कर दो, तो यह स्रिफ 10 बचेगा, और इसको divide करोगे, तो एप्रॉक्स में 3,3, 6 आजागा आपको answer, integer type में पूछा गया था, next question number 6 में, आपको entropy, CH4, O2, CO2 और H2 का given है, reaction का, तो इसी type के बारे में बात कर रहा था हमें, तो reaction का हम कैसे लिखेंगे, पहले product के entropy, product में कौन कौन है, water, water का आगे का coefficient 2, तो इसको क्या करोगे, 2 से multiply, यह नहीं कि जितना value दिया, उतना ही लेना है, इसको कितना ले लोगे, 70, 72 दा 140, उसका CO2 का चाहिए, इसका coefficient 1 है, तो इसको 1 से रहने तो, 230 है, तो आप 210 ले लोगे, तो कोई फर्ग नहीं परेगा, हमें option given है, similarly, O2 के आगे coefficient 2 है, तो इसको 2 से आपको multiply करना पड़ जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा, 410, और CH4 क्या के coefficient 1 है, तो यह रहेगा आपका 186, जिसको आप 186 रहने तो, या 190 ले लो, फर्क नहीं परेगा, तो product minus reactant होता है, तो क्या क्या करना आपको, 140 plus 210 minus reactant में, 410 plus 186, तो अब इस से बात है, answer minus माने वाला, सारा option minus में, ठीक है, तो अब यहां से द्यां से देखो, तो यह कितना हो गया, यह 350 हो गया, minus, यह 410, और plus 186, द्यां से देखो, तो अगर मैं इसको calculate करूँ, तो और ready, यह मेरा कितने मारा है, minus 60, और उसमें भी minus 186, add करना है, तो definitely यह 240 का स्पास आ रहा है, ऐसा हमारे पास एक ही option है, आपको पूरा calculation नहीं करना है, कोई nobel prize नहीं मिलेगा, बस एप्रॉक calculation करकरके, answer तक पहुँचना है, now, next question number 7 में, आपको 5 यह given थे, किसमें delta S, entropy change negative होगा, तो देखो, ऐसे question को कैसे करना है, freezing of water to ice, तो you know, water था, ice मतलब solid, तो liquid solid में convert हो रहा है, तो randomness कम होगी, तो delta S negative होगा, तो यह हो जाएंगे, freezing of water to ice, again this temperature पे, तो इसमें भी delta S negative होगा, N2, 3S2, 2N3, reaction के case में आपको कैसे बोला था, delta NG, तो इसका 2 minus 3 और 1, 4, तो 2 minus 4 minus आगया, तो minus है, तो delta NG negative है, तो delta S भी negative होगा, तो यह भी हो जाएंगे, adsorption of CO on light surface, तो adsorption से पहले, CO आपका free था, move करने के लिए, लेकिन जब वो adsor हो जाएगा, तो उसकी randomness कम हो जाएगी, तो यह भी हो जाएगे, और E, desolation of NACL in water, water में जब NACL को डालोगे, तो solid था वो aqos में, तो right, तो entropy बढ़ जाएगे, तो इसलिए यह नहीं होगा, तो यह 4 option होगे, तो इस तरह के common sense वाले question भी पूछे जाते हैं, similarly question number 8 में, किसमे entropy negative होगा, तो again delta NG, यहाँ पे द्यान से देखो, negative आ रहा है, minus 2, तो यह option हो जाएगे, यह क्यों नहीं हुआ, क्योंकि again water में डार रहो, तो randomness बढ़ जाएगे, यह क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे gas मिर रहा है, delta NG, इसका positive है 1, और यह sublimation मतलब क्यों हो गया, कि iodine, जो solid में था, उसको direct आप iodine gas में ले जा रहो, तो entropy बढ़ जाएगी, similarly question number 9 में, किसमे entropy negative होगा, diamond से graphite में अगर जा रहा है, तो you know कि graphite की randomness ज़्यादा होती है, अगर by the way यह नहीं भी मालुम है, तो यह देखो, pressure क्या हो, 180M से 580M, pressure बढ़ा दिया गया है, तो randomness कम हो जाएगी, molecule closure हो जाएगी, तो delta CC कर negative होगा, यहाँ पे temperature बढ़ा गया, तो entropy बढ़ेगी, यहाँ पे H2, जो एक तरह से combined थे bond के through, आप उसको 2H atomic form में कर दिया, तो entropy बढ़ जाएगी, तो इस टाप के common sense वाले question भी आ सकते हैं, next question number 10, और इस टाप के question, बच्चे बहुत जादा गलत ही करते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि 1 kg ice था, जो 223 Kelvin पे था, उसको 1 kg water vapor में 383 Kelvin पे ले जाना है, तो इस process का delta S, entropy change क्या होगा, और यह सब आपको given थे, और option भी given थे, तो यहाँ पे जो गलती होती है, वो ध्यान से समझना है, वो गलती आपको नहीं करना है, यहाँ से यहाँ direct नहीं पहुचेगा, कैसे होगा, जो water आपका ice था बेटा, पहले वो कहाँ चला जाएगा, water liquid में, इस condition में temperature चेन नहीं होगा, that is fusion या melting, अगर यह 273 पे है, तो यह भी 273 पे, क्यों क्योंकि यह चीज आप practical feel कर सकतो, ice कोलो और उसको heat करो, तो temperature नहीं बरता है, क्योंकि वो heat कहाँ चली जाते हैं, उसको melt करने में, तो यहाँ तक कोई temperature नहीं बरेगा, फिर H2O liquid से H2O gas बनेगा, तो यह कहाँ पह जाकर के 373, फिर से यहाँ पे H2O gas, पूरा का पूरा आपका water, जब तक gas में convert नहीं होगा, temperature नहीं बरेगा, that is called enthalpy of vaporization, delta H vaporization, और यह हो गया, delta H fusion, तो इस point का ध्यान रखना है, यह सब जो hidden enthalpy है, उसका ध्यान रखना, और फिर यह H2O gas को, फिर से H2O gas में ले जाना, बट कहाँ पे, 383 Kelvin पे, यह भी कहाँ पे था, 373 Kelvin पे, तो एतना process है, अब यू नो कि यहाँ पे यह constant pressure temperature पे होता है, और यह भी constant pressure and temperature पे होता है, तो पहले इन दोनों का मेंट रोपी निकलनों, तो delta H fusion by T, right, delta H fusion आपको given था, तो अब ध्यान से देखो, तो यह a prox में 1.something आएगा, right, 1.3 में माल लेता हूँ, यह हो गया, similarly, अगर मैं इस process का delta H निकाल लूँ, तो क्या हो जागा, delta H vaporization by T, delta H vaporization आपको given था, 249 by 373, तो अब ध्यान से देखो, तो यह prox में 7.something होगा, right, तो हमें clear idea पता लग रहा है, कि यह value 8 से greater होगी, right, अगर आप ध्यान से देखो, तो option हमारे पास ऐसा एक ही है, 9.26, यह तो possible ही नहीं था, यह भी possible नहीं है, और यह भी possible नहीं है, क्योंकि यह दोनो plus, इसका भी जोड़ना मत बुलना, और इसका कैसे निकाल लेंगे यहां से यहां तक, तो आपका N 1 kg है, तो M 1 Cp, आपको given है, right, Cp कितना है, H2 liquid का 4.2, और ln of T2 by T1 मतलब Y, कितना हो जागा, 373 by 273, इसलिए यह lock की यह सब value आपको given है, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो इसका भी कुछ value आइड होगा, तो यह add करकर करके, एप्रोक्स 9 तक महुँच जाएगा, इसलिए ऐसा एक ही option है, तो ऐसा नहीं कि आपको पूरा calculation करना है, तो दियान से देखो कैसे करते हैं, जाते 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 ग्यान की बात, और that is very important, कि जो entropy है, इसलिए हम spontanity की criteria में इसको यूज नहीं करते हैं, बट question में पूछा जा सकता है, तो इसलिए ध्यान रखना है, अगर universe की entropy greater than zero है, तो reaction spontaneous होगा, बट ध्यान रहे universe का, system का नहीं, इस point पर ध्यान रखना आपको, universe का अगर negative है, तो non spontaneous, that means वो reaction खुछ से नहीं होगी, और अगर zero है, तो equilibrium पर है, तो यह point है, universe के respect में, इसलिए entropy से हम spontanity को नहीं बताते हैं, किस से बताते हैं, delta G, geese free energy से, क्यों, क्योंकि delta G जो system का होता है, वो minus of T delta S of universe होता है, तो यहां सा अब देख सकते हो, अगर यह positive होगा, तो delta G negative, इसलिए इस case में हम बोलते हैं, delta G system का, अगर smaller than zero है, तो spontaneous, delta G system का, अगर greater than zero है, तो non spontaneous, और delta G अगर zero है system का, तो फिर equilibrium, तो system का delta G निकालना easy है, इसलिए इसके आगे requirement भी परी, तो यह ग्यान की बात में important है, तो I hope, entropy का जतना भी points है, सब हमने discuss कर दिया, इससे बाहर कुछ नहीं है, जतने भी problem हमने लिए हैं, सब PYQ थे, अब आप rest of the question कर सकतो, Hello everyone, कैसे हो, आज की इस video lecture में हम लोग बात करेंगे, gives free energy के बारे में, और यह thermodonics में सबसे important concept है, क्यूंकि 70% chances होते हैं, कि question यहीं से रहते हैं, इसलिए अभी मैं जो आपको tricks and concept दूँगा, उसको अच्छे समझना है, क्यूंकि वो समझ गए, तो आपके इस chapter से, gives free energy पे आने वाले किसी भी problem को आप, within one minute में और बहुत easily कर लोगे, तो अभी मैं जो बताऊंगा, बस वही important है, उसको ही समझना है, तो first of all, gives free energy जो है, वो एक derived function है, that means वो in turn depend करता किस पे, enthalpy पे और entropy पे, इसलिए G is equal to H minus Ts, अगर changes लगाएंगे, तो क्या हो जाएगा, डेल्टा G not is equal to डेल्टा H not minus T डेल्टा S not, यह ध्यान रखना, यह जो power 0 लगावा, इसका मतलब होता है, standard condition है, और standard condition, thermodynamics में क्या होता है, अगर कोई liquid या solid substance है, तो उसका pressure one bar maintain करना है, और अगर liquid है, concentration ले रहो, तो one molar gas है, तो partial pressure one bar होना चाहिए, temperature पर कोई condition नहीं है, temperature कुछ भी हो सकता है, उसमें कोई condition नहीं है, बट अगर question में नहीं mention होता है, तो generally हम 298 Kelvin लेते हैं, जिसको आप 300 Kelvin भी ले लोगे, तो कोई फर्क नहीं परेगा, तो यह standard का मतलब यह हुआ, और अगर यह नहीं लगा हुआ है, power zero, तो यह non standard हो गया, that means, इसमें से कोई भी एक condition फुल्फिल नहीं हो रही है, like concentration one molar नहीं है, उसको छोड़ करके कुछ भी है, तो ऐसा अगर हो गया, यह pressure one bar नहीं है, तो उसको non standard condition बोलेंगे, और formula सेम रहेगा, delta G is equal to del H minus T delta S, ध्यां रहे, delta G, delta H, delta S, यह सब किसका होता है, यहाँ पर, system का होता है, surrounding का नहीं, यह सब system के, और यहाँ पर power zero नहीं दिखाया है, तो यह non standard condition है, that means standard को छोड़ करके, बाकी किसी भी condition में, अब इस पर based question कैसे पूछे जाएंगे, वही सबसे important है, और यही रफी सर का trick है, कि Vino की equilibrium पर delta G zero होता है, change in gease free energy zero होगा, delta G not, standard gease free energy zero नहीं होता है, यह point ध्यान रखना, तो delta G जब zero होगा, तो आपको यह 4 तरीके से question पूछा जा सकता है, कैसे minimum value of T delta S at equilibrium, तो that means equilibrium वड बोलते ही, delta G zero कर दोगे, T delta S की value किसके बरावर जागा, delta H आपको बोना चाह रहा है, indirect way में delta H निकाना है, या equilibrium temperature बताओ, तो delta G zero पूट कर दोगे, तो क्या जागा, delta H by delta S का ratio बताना है, T equilibrium कहीं पर बोल रहा है, बतलब यह निकाना है, ध्यान से समझो, यह सब पूछे हुए question है, और यही concept है, या फिर आपको delta H और delta S की value दे दे, तो delta G find out करने को बोल सकता है, और vice versa, क्योंकि यहाँ पर 3 आपके पास unknown है, उसमें से कोई भी 2 दे करके, तीसरा पूछा जा सकता है, तो इस type के question मिलेंगे, या temperature की वो condition, जिसके around spontaneity change होगी, that means उससे ज़्यादा temperature होगा, तो spontaneous या non-spontaneous हो सकता है, तो यह भी यहीं से आप करेंगे, तो इसलिए यह formula बहुत important है, इतने type के question आ सकते हैं, दूसरा इसको कैसे यूज कर सकता है, कि reaction spontaneous कब होगी, तो delta G जब negative होगा, ध्यान दे, delta G not, delta G not, delta G जब negative होगा, तो spontaneous positive होगा, तो non-spontaneous और delta G 0 होगा, तो equilibrium, right, अब again वही, delta H और delta S की condition को लेकर करके, आपको push सकता है, कि किस case में spontaneous होगा, किस case में non-spontaneous होगा, तो इस point का ध्यान रखना है, next, एक और यूज कर सकता है, कि delta G is equal to delta G not, plus RT ln Q होता है, यहाँ पे delta G, non-standard gease energy है, यह standard वाला है, और gas constant T temperature, natural log Q, यह reaction quotient, Q कैसे define करता हैं, आपको मालूम है, concentration of product, जितने भी होते हैं, to the power stoichiometry, by concentration of reactant, to the power stoichiometry, यह equilibrium chapter से आप जानते हैं, वही क्यू है यह, तो again, अगर मैं equilibrium पे बात करूँ, तो delta G 0 हो जाएगा, तो ln K equilibrium किसके बावर हो जाएगा, minus of delta G not by RT के, तो again, इस पे बेस question कैसे पुछा सकते हैं, तो log K equilibrium की value बताओ, तो क्या हो जाएगा, delta G not by RT तो रहे गई, ध्यान रखना minus रहेगा, log है यह, natural log, तो इसको 2.303 से आपको divide करना परेगा, तो यह पूछा जा सकता है, या फिर K equilibrium निकालो, delta G not अगर आपको given होगा, तो put करके K equilibrium निकाल सकते हैं, E की power हो जाएगा, या फिर आपको K equilibrium की value पूछ ले, delta G not RT दे करके, समझे रहे बात, या फिर delta G is equal to RT ln Q by K equilibrium भी लिख सकता हो में, तो इन सब पे base question पूछा सकते हैं, तो major जो formula रहेगा, हमारा यह रहेगा, उसको different way में पूछा जा सकता है, एक और तरीका that is very very important, जो आपको कई बार पूछा सकता है, कि delta G reaction का बताओ, तो उसके लिए delta H reaction मालोना चाहिए, और delta H reaction, इसके बारे में particularly मैं बता रखाओ, enthalpy वाले में और इसके बारे में entropy वाले में, कि reaction का कैसे निकालते हैं, तो वहाँ से निकाल करके, यहाँ पर पूट करेंगे, तो delta G आजएगा, या फिर अगर आपको सारे product और reactant का, आपको gis free energy दे दे, तो gis free energy of product into stoichiometric coefficiental product, उन सारे को add कर लो, sum कर लो, that minus, फिर से again, stoichiometry of reactant और gis free energy of reactant, उन सब को आप multiply करके add कर लो, और दोनों को minus कर दो, तो वहाँ से भी reaction का जागा, तो ऐसे भी पूछा जा सकता है, जैसा कि हमने delta H में, delta S में ऐसा किया है, या फिर चुकि delta H, delta S निकानना हम सिख गया है, तो हमसे delta G पूछा जा सकता है, तो यह है आपका major point, बस इसको समझ लेना है, और इससे बाहर कुछ नहीं है, अब हम application की बात करेंगे, question number one में, आपको यह reaction given था, और बोल रहा था कि, heat measured in bomb calorimeter, is 1406 kJ per mole, at 300 kJ, minimum value of T delta S at equilibrium, तो फिर से why point, कि we know, कि delta G is equal to क्या होता है, del H minus T delta S, at equilibrium बोला, तो delta G क्या हो गया, 0, right, तो इसलिए delta H किसके बराबर है, T delta S, तो आप से T delta S, बुछा हो तरब delta H निकारना है, और delta H कैसे निकालते हैं, delta H is equal to delta U, plus delta NGRT, कभी भी bomb calorimeter हो, तो उसकी जो भी heat होती है, वो delta U है, तो आपको delta U given है, केतना, 146 kJ, अब यह plus लेना यह minus, तो ध्यान से देखो, यह कौन से reaction है, combustion, तो always exothermik होता है, तो यह minus में रहेगा, right, तो delta U आप उट कर दो, minus में 1406, किलो जूल में ध्यान देना, delta NG, तो liquid का नहीं लेते हैं, तो शिरिफ गैस का, तो यह 2, और इधर 3 और 14, 2 minus 4, तो यह minus 2, और 8.314, temperature 300 Kelvin, यह joules में आएगा, kilo joules में, क्योंकि यह kilo joules में, तो इसको 1000 से divide करो, तो यह cancel हो जाएंगे, right, तो यह अगर आप जहां से देखो, तो यह आजाएगा, minus में 1406, और minus में 5 kilo joule, तो यह कितना होगा answer, minus में 1411 kilo joule per mole, यह आपका answer हो जाएगा, integer type में पूछा गया था, तो ऐसे आपको सोचना बहुत easy है, question number 2 में, अगर आप ध्यान से देखो, तो value of log K, ध्यान देना log, natural log नहीं है, log है मतलब, width base 10 है, for this reaction, 298 Kelvin पे, delta H0, तो delta G is equal to क्या था, delta G naught plus RT ln Q, और equilibrium की बात और यह, कैसे पता लग गया, equilibrium का sign है, तो delta G again, 0, तो यहां से क्या हो जाएगा, delta G naught is equal to minus RT, ध्यान रहे है, ln K equilibrium, हमें log के equilibrium नहीं करना है, तो इसको मैं कैसे लिस सकता हूँ, delta G naught is equal to minus में, 2.303 RT, अब यह log K के लिए लिए, इसकी पूरी value निकानना हमें, तो क्या हो जाएगा, delta G naught by this, delta G naught कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए यह information given है, कैसे, delta G naught is equal to, del H naught minus T delta S naught, del H naught आपको given है, minus में 54.07 ध्यान रहे हैं, again kilo Joule में, unit का ध्यान रखना है, minus T temperature केतना, 298 Kelvin है, delta S केतना 10, ध्यान रहे है, Joule में आ जाएगा, लेकिन हमें kilo Joule में ले जाना है, तो divided by 1000, तो यह आप कर लो, तो यहाँ से आप देख सकते हो, यह 0 से यह 0 cancel, और यह आ जाएगा 2.98, और इसमें यह जो लोगे, तो यह minus में 57.05 kilo Joule आ जाएगा, तो delta G not आपको आ गया है, अब यहाँ से आप निकाल सकते हो, कैसे, तो आप द्यान से देखो, आपको क्या करना परेगा, delta G not माइनस में 5705 में डिवाइट करना परेगा, किस से, 2.303 और 8.314 और T 298, इसलिए इसकी value आपको given था exam में कि यह इतना है, तो अगर आप द्यान से देखो, यह kilo Joule में तो इसको thousand से multiply करना नहीं बूलेंगे, तो यह cut के कितना जाएगा, 10, तो integer tab में था, तो answer कितना हो जाएगा, 10, तो ऐसा नहीं कि tough होता है, बस जो आपको बताया है भी, बस वो ध्यान रखना है, उससे बाहर कोई question नहीं जाएगा, question number 3 में, आपको delta H kilo Joule में, और delta S Joule में, at 300 Kelvin given था, कितने process non spontaneous होंगे, तो formula वह यह बेटा, delta G is equal to del H minus T delta S, non spontaneous के लिए, delta G को क्या होना चाहिए, greater than 0, और यह greater than 0 कब होगा, जब यह जो delta H minus T delta S greater than 0, right, और यह कब हो सकता है, तो ध्यान से चेक करो, पहले case में delta H आपका क्या है, negative में 25 kilo Joule, minus T 300, और delta S, भी minus में, ध्यान से देखो, तो वो minus minus का जाएगा, plus, और कितना हो जाएगा, 80, तो यह कितना आ रहा है, तो ध्यान से देखो, यह kilo Joule में ले जाना, मत बुर्णा, तो यह 30 0 से 30 0 कैंसल, तो यह 24 आ जाएगा, और यह minus में 25 है, तो अभी भी यह minus में 1 रहेगा, जो की less than 0 है, तो इस case में तो reaction क्या होगी, spontaneous, अगर यहाँ पे delta H negative है, और ध्यान से देखो, delta S positive है, उसके आगे औरेटी minus लगा हुआ है, तो यह overall negative रहेगा, दोनों negative है, तो और भी इस से बात है negative है रहेगा, तो यहाँ पे भी reaction आपके क्या रहेगी, spontaneous, हमें non spontaneous पहचानना, मतलब delta G को positive करना है, इस case में ध्यान से देखो, 25 यह plus में delta H, और यह minus है, तो यह भी क्या हो जाएगा, minus minus plus, तो plus plus प्लस ही होगा, तो इसमें check करने की ज़रूत नहीं है, तो यह non spontaneous होगा, क्योंकि यहाँ पे delta G positive हैंगे, इस case में ध्यान से देखो, तो यह 6 आ रहा है, तो ध्यान से देखो, तो 22 minus 6, overall positive ही रहेगा, प्लस में 16, तो यह भी क्या हो जाएगा, non spontaneous, तो यह बेटा एक type है, इसको different way में बहुत तरीके से पूछ सकता है, इसलिए समझ जाना है, कि delta G positive होगा, तभी non spontaneous, delta G negative होगा, तभी आपका spontaneous, उसके लिए condition क्या है, तो very simple है, delta G आपका always negative कब हो सकता है, जब delta H भी negative हो, right, और minus T delta S है, और delta S अगर positive हो, तो इस case में temperature पे no condition, क्यों? क्योंकि always कोई भी temperature रखो, यह negative है, और चुकि इसके बाहर minus sign लगा हुआ है, तो इसलिए, अगर delta S positive होगा, तो अबर negative, तो किसी भी temperature पे reaction, spontaneous होगी, वैसे ही, delta G greater than 0 कब होगा, जब delta H आपका positive हो, और delta S negative हो, तो अगर temperature पे no condition, कोई भी temperature हो, reaction always non-spontaneous, क्योंकि यह positive है, और यह minus होने के से, यह minus के से positive होगा है, उसके बाद जो दो case बसते हैं, उसमें ही temperature का सीन आएगा, अगर यह negative और यह भी negative हो जाए तो, या फिर यह positive है, और यह भी positive हो जाए, तो ही temperature की condition होगी, और उसके लिए आपको ऐसे चेक करना है, सिन्वलिक question number 4 में, यह reaction given है, delta S given है, delta H, 298 पे, equilibrium बोला तो इसको 0 करना है, मालब delta H किसके बढ़ाना चाहिए, T delta S, तो यह temperature कौन सा होगा, equilibrium बोला, यही नहीं करना है, तो T equilibrium क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, delta H by delta S, delta H आपको given है, ध्यान रहे, 165 kilo joule है, तो उसको joules मिले गया, और delta S आपको given है, कितना, 550, joule में ही है, और minus minus plus हो गया, तो अगर ध्यान से देखो, यह 0 से ही है, यह 15 में, 3 turns में, तो 300 Kelvin आजाएगा, वो temperature, जहां पे यह equilibrium को attain कर लेगा, यह boundary temperature हो गया, इससे कम या जादा करेंगे, तो हमारा spontanity change होगा, जैसे अगर ध्यान से देखो, delta S negative है, तो negative होने का से, यह overall यह value क्या हो जागी, positive, और यह delta S केतना था, minus में 165, तो अगर temperature 300 से कम होगा, तो यह value कम हो जाएगी, तो delta G आपका क्या रहेगा, negative, तो reaction spontaneous, तो temperature 300 से कम होना चाहिए, अगर temperature आपका 300 से जादा हो गया, तो फिर reaction क्या हो जाएगी, non spontaneous, क्यों, क्योंकि यह फिर positive वाला value जादा हो जाएगा, और यह negative वाला कम, तो delta G आपका क्या हो जाएगा, positive, तो इस टापके भी further question पूछे जा सकते हैं, इसलिए यह point द्यान में लखना है, question number 5 में, delta G not is equal to A minus BT है, A और B 0 नहीं है, यह बोर रहा है, तो द्यान से देखो, तो इसको compare अगर मैं करूँ, तो delta G not is equal to del H not minus, यह T है आपका delta S not, तो यहाँ पे जो आपका A है, वो delta H not है, और जो B है, वो delta S not है, तो we know, कि अगर ध्यान से देखो, अगर A greater than 0 है, तो इसका अतलब delta H positive हो गया, तो endothermik होगा, तो यह option हो जाएगा, यह तो wrong हो गया, क्योंकि exo होता है, तो delta H, that means A को negative होना चाहिए, B पे तो condition ही नहीं है, similarly यहाँ पे B पे कोई condition नहीं है, entropy को कुछ लेना देना नहीं है, similarly question number 6, इस type के question पूछे जा सकते हैं, यह water की equilibrium reaction है, delta G not पूछा है, 298 Kelvin पे, option आपको given है, तो यहाँ पे जो ध्यान रखना है, we know already, water is a weak electrolyte, और उसका जो K equilibrium है, वो इस temperature पे fix है, अब we know की equilibrium है, तो delta G not क्या हो जाएगा, minus में RT log के equilibrium तो होगा, लेकिन इसको 2.303 से multiply करना नहीं बोलेंगे, क्योंकि वो natural log था, तो हमें delta G not पूछा है, तो put कर दो, minus में 8.314, temperature 298 into 2.303, और log of 10 की power minus 14, तो यह minus 12 आगा, तो minus और यह minus plus हो जाएगे, तो इसलिए minus वाले option तो हमारे ऐसी ही गए, अब यहाँ पर द्यान से देखो, तो यह ले लो 25 by 3, इसको 300 का असपास ले लो, यह 2.3 है, और यह 14 आजाएगा, तो द्यान से देखो, तो यह 100 से आपका cancel हो जाएगे, 2500 to the right, gives you why equivalent reaction है, delta G naught reaction का this minus यह है, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो यही आपका delta H naught है, यह T है, तो यही आपका delta S naught है, तो major component reaction का क्या होगा, उसी question को पूछने का दूसरा तरीका, तो आप quickly ऐसे question में, equilibrium पर क्या हो जाता, यह चीज़े 0, तो यह 0 हो जाएगा, तो 120 is equal to क्या हो जाएगा, 3 by 80, तो यहाँ से 80 निकाल लो तो आजाएगा, 320 Kelvin, that means, अगर 320 से ज़्यादा temperature रखेंगे, तब delta G negative होगा, और that means reaction spontaneous होगी, मतलब Y ज़्यादा होगा, तो अगर temperature greater than 320 है, तो Y ज़्यादा होगा, क्योंकि reaction spontaneous होगी, तो आगे चली जाएगी, और अगर temperature 320 से कम है, तो non spontaneous होगी, तो X more होगा, अब option चेक कर लो आप, तो यहाँ पे 320 Kelvin पे Y, Y की तो तभी सोचना जब 320 से ज़्यादा हो, तो यह दोन option possible नहीं थे, 350 पे यह 320 से ज़्यादा होगा, तो X ज़्यादा नहीं होगा, Y ज़्यादा होगा, तो इसलिए यह भी गलत होगया, यह 320 से कम है, और कम है तो X more होगा, तो option D, तो इस टाप के भी application question पूछ सकते हैं, next question number 8 में, यह इस टाप से दो reaction का, delta G not given थे और इस reaction का पूछा है, तो ऐसे टाप के question में आपको बता रखा हूँ, यहाँ पर ध्यान देना है, Fe2O3 मुझे, left side में चाहिए, यहाँ left side में, CO left side में चाहिए, यहाँ भी left में, बट इसका coefficient 6 है, इसका 2 है, तो इस reaction को 3 से multiply करना परेगा, तो यह भी 3 से multiply हो जाएंगे, तो यह कितना हो जाएगा, minus में 15, 15, kilojoule में right, बस यह ध्यान रखना था, दोनों को add कर दूँगा, तो मुझे यह reaction मिल जाएगी, तो यह दोनों को भी add करना है, तो यह minus में 1515 है, और यह plus में, तो answer minus में आएगा, और very less difference होगा right, क्योंकि यह भी एप्रॉक्स, 1500 का असपास है, तो यह सब option तो possibly नहीं है, ध्यान से देखो, तो एक ही option है B, ऐसा नहीं कि पूरा calculation करना है, similarly question number 9 में, यह एक reaction है, delta H not, delta S not given है, वो temperature बताना, जहांपे reaction है spontaneous, तो delta G को 0 put कर दोगे, तो T क्या हो जागा, delta H by delta S, बस ध्यान रखना, delta H किलो जूल में, 179 into 1000 कर देना, और delta S आपका 160 है, इसको calculate कर लो, approximately 1118 आजागा, तो यह वो temperature है, अगर इससे जादा करेंगे, तो delta G negative होगा, that means reaction है spontaneous होगी, तो इसलिए boundary value, यह आपको tick करना था, इस type के question आपको पूछे जाएंगे, now ग्यान की बात, और that is very important, कि delta G, delta H minus T delta S होता है, delta G जो है वो useful energy है, और वो कैसे निकालेंगे, total energy में से minus कर देंगे, useless energy को, तो इस term का आपको basic feeling होना चाहिए, कि actually में delta G है क्या, इसलिए capacity of any system to do useful work, मतलब delta G आपसे पूछना चाहिए, इसलिए question में अगर कहीं पर mention है कि find useful work, तो that means delta G बताना है, non standard condition में और standard condition में delta G not, तो इसलिए delta G is मतलब useful energy या useful work, और point number 2 कि delta G not, del H not minus T delta S not होता है, equilibrium पे delta G not की value minus RT ln K equilibrium होता है, यह delta H not minus T delta S not है, तो ln K equilibrium क्या हो गया, RT से divide कर दिया तो, delta S not by R minus delta H not by R into 1 by T, अगर मैं दो different condition में इस equation की use करूँ, ln K2 is equal to, तो यह हो जाएगा, K1 is equal to, तो यह हो जाएगा, दो different temperature पे, तो इन दोनों में से, 1 में से 2 minus कर दूँ, तो यह आ जाएगा, और यह formula आप कई जगा, आपको rate constant given है, तो दूसरे temperature पे क्या होगा, वैसे ही solution में, एक temperature पे vapor pressure given है, तो दूसरे temperature पे क्या होगा, या फिर equilibrium पे, कि अगर एक temperature पे, equilibrium constant रहतना है, तो दूसरे temperature पे क्या होगा, तो यह हम काफी बार use करते हैं, तो वो equation यहीं से आती है और point number 3 कि चुकि delta G एक state function है तो इसलिए अगर A से B का delta G X है और B से C का delta G Y है तो अगर मैं इन दोनों reaction को add कर दूँ तो A से C मिल जाएगा right तो add किया तो इसको भी add कर देंगे तो इस type के भी बहुत सारे problem आपको देखने को मिल जाएगे तो I hope मेरा यह delta G वाला समझाने वाला परियास आपको बिल्कुल समझ में आज गया होगा यह बहुत important है और आप सारे PYQ को कर सकते हो Thank you Hello everyone कैसे हो आज की इस वीडियो lecture में हम लोग बात करेंगे Thermochemistry में Enthalpy of Formation and Enthalpy of Combustion के बारे में देखो है तो यह chapter बहुत easy लेकिन बहुत सारे बच्चे इसमें silly mistake करते हैं तो आप से वो silly mistake न हो और आपका question सही सही बने इसके लिए roughy sir आपके लिए लिए लिक्याए है Concept and Tricks तो ध्यान से देखिए सबसे पहले Enthalpy of Formation के बारे में अगर हम बात करें तो कहीं पे भी Delta HF ऐसा लिखा हो तो that is Enthalpy of Formation और अगर उस पे power 0 लगा दे तो इसका मतलब हो गया Standard Enthalpy of Formation Standard का मतलब pressure 1 bar या 1 ATM लेने आपको temperature पे कोई restriction नहीं है अगर question में mention नहीं है तो temperature, room temperature that is 298 Kelvin लेते हैं तो यह हो गया Standard का मतलब अगर power 0 नहीं दिखा है शिरिफ ऐसे लिखा है Delta HF तो यह non standard हो गया that means 1 bar या 1 ATM pressure को छोड़ करके किसी भी pressure पे है तो उसको शिरिफ बोलेंगे Enthalpy of Formation Right Now what है Formation Form किस side होता है Product side Product form होता है Right तो इसलिए Formation में 3 major important point है तभी आप उस reaction की Enthalpy को Enthalpy of Formation के बराबर बोल सकतो Formation में क्या-क्या important point है वो ध्यान से सुनो पहली चीज़ तो 1 mole देखो मैंने क्लिए लिखा है 1 mole आपको product का form करना है तो पहला point तो यह हो गया दूसरा उसके constituent element से form करना है और तीसरा वो जो constituent element है वो most abundant form में लेना आपको जो सबसे ज़्यादा nature में exist करता है वो सबसे लेना है मुझे Enthalpy of Formation of CO2 लिखना है तो जैसी CO2 बोला तो उसका 1 mole fix कर दो इदर देखो मैंने लिखा है कि लिए लिए वन मॉल ऑफ CO2 ना दो question is कि sir वन मॉल ही क्यों तो इसको मैं simple way में समझाता हूँ कि जब कभी आप किसी general store पे जाते हो किराना store पे तो आप अगर पुष्टों की सुगर का दाम कितना है तो definitely वो 1 kg का बताता है क्यों क्योंकि वो standard है उसके बाद आपको जितना लेना होगा उसके according आप multiply या divide कर लेंगे या फिर आप कपरा लेने जाते हो तो 1 meter का वो बताता है इसलिए हमें always enthalpy of formation 1 mole का पता होना चाहिए उसके बाद जितने moles का निकालना है वो हम निकाल लेंगे तो 1 mole CO2 formation मतलब product में आपको जाना है तो 1 mole उसका कर देना और इसके constituent element कौन कौन है इसमें देखो carbon है और oxygen है तो carbon लेना और oxygen लेना है carbon किस form में मिलता है most abundant form तो solid phase में मिलता है और उसमें भी कौन सा लेना है चुकि इसके 2 elotrop है तो graphite जादा मिलता है diamond बहुत कम मिलता है तो इसलिए क्यों क्योंकि diamond अगर मिल जाता सब लोग अमीर होते है और oxygen आपको gas में मिलता है तो यह इस reaction में जो भी energy release होगी उसी को हम क्या बोलेंगे enthalpy of formation of CO2 now for example जैसे अगर मुझे लिखना हो enthalpy of formation of ethyl alcohol तो alcohol liquid phase में मिलेगा तो इसलिए liquid लगाना पड़ेगा यहाँ पर अगर gas लगा दिया तो फिर नहीं होगा क्यों क्यों क्योंकि most evident form में होना चाहिए तो यह liquid form मिलता है और इसका one mole लेना है इसलिए one किया अब इसके constitution element को होना है carbon, hydrogen and oxygen तो carbon लेना है solid phase में मिलता है hydrogen लेना है gas phase में oxygen लेना है gas phase में आप इधर stoichiometric को आपको one रखना है इधर आप change नहीं कर सकते है product में reactant में change कर सकते है चुकि यहाँ पे 2 carbon है तो यहाँ मुझे 2 लेना पड़ा यहाँ पे 6 hydrogen है तो 3 लेना पड़ा यहाँ पे एक ही oxygen है इधर changes हो सकते है बट इधर नहीं हो सकता तो अब इस process में जो भी energy release होगी इस reaction की जो भी energy होगी delta H of reaction is equal to enthalpy of formation of this alcohol C2 H5OH यह कहने का मतलब हुआ अब ध्यान से देखो some of the standard enthalpy of formation 0 होगा for example कैसे H2 gas यह nature में आपको अपने आप मिल जाते हमें बनाने की जरूत नहीं है तो इसलिए इसका formation always 0 रहेगा O2 gas इसका formation 0 N2 gas formation 0 carbon में graphite और solid वाला तो 0 लेकिन carbon में graphite और gas हो जाए तो 0 नहीं क्योंकि solid को gas में ले जाने के लिए energy देनी परेगी इसलिए इसा point पर ध्यान रखना जो I2 solid phase मिलता है तो उसका 0 लेकिन I2 gas होगा तो फिर 0 नहीं होगा similarly bromine liquid phase मिलता है तो bromine liquid का 0 लेकिन bromine solid हो bromine gas हो तो फिर उसका 0 नहीं होगा तो these are the enthalpy of formation जिसका 0 है similarly जिसका 0 नहीं होगा जतने भी compound जैसे water liquid तो इसका 0 नहीं होगा इसका में बनाना परेगा CO, CO2, etc. जतने भी compound है similarly atom में जैसे hedge gas तो ये इस form में नहीं मिलेगा इसके bond को break करना परेगा हमें energy देना परेगा तिसलिए इसका 0 मत ले लेना allotrop में जैसे carbon diamond वाला तो वो 0 नहीं होता है phosphorus rate वाला वो 0 नहीं होता है white वाले का 0 होता है वो 0 इन सबका 0 नहीं होगा तो ये सब point एकदम clear होना चाहिए बेटा बास समझ में आगए तो point इज कि अगर कोई अपने most important form में है और जो nature में जिस form एक्जिस्ट होता उसी में है तभी उसका 0 होगा otherwise 0 नहीं होगा important point सब क्या-क्या है नहीं है कि enthalpy of formation generally negative होता है right that means energy release होती है exothermic होता है बट जरूरी नहीं है generally word लिखा मतलब कभी-कभी endothermic भी हो सकता है तो generally जो stable अगर product है तो negative होगा unstable product है तो positive होगा तो एक point तो यह हो गया जैसे ozone एक unstable है तो अगर ozone बना रहे हो तो definitely आपको energy देना परेगा तो इसका enthalpy of formation positive होगा now किसी भी reaction का enthalpy आप निकाल सकते हो अगर सभी reactant and product का आपको enthalpy of formation given है जैसे देखो enthalpy of formation आप product given है उसको उसके stoichiometry से multiply कर दो और जितने भी product है सब का ऐसे करके sum कर लो उसको minus similarly reactant में उसके जो enthalpy of formation आपको reactant का given उसको उसके stoichiometry से multiply करके sum कर लो और दोनों को minus कर दो तो enthalpy of reaction आजाएगा याद कैसे रखेंगे इसमें बच्चे कन्फिर रहते हैं तो formation में product minus reactant करना धियान दे product minus reactant FPR से याद रखेंगे fingerprint right तो formation में always product minus reactant करेंगे अगर ये formula आपको लाओगे जब enthalpy of formation reactant and product given है कभी कभी question में enthalpy of formation given नहीं होगा और नहीं उसके बारे में पूछा जा रहा है कि उसका enthalpy of formation क्या है तो फिर आपको 0 लेना है जैसे for example जैसे N2 3H2 gives you 2NH3 तो पहली चेज की इस reaction में जो भी energy change होगी delta H reaction उसको enthalpy of formation of NH3 हम नहीं बोल सकते क्यों नहीं बोल सकते बताओ क्यों क्यों क्योंकि यहाँ पे अपने 2 moles बना लिया हमें केतना बनाना था 1 mole of product तो इसलिए ये reaction enthalpy of formation को represent नहीं कर रहा है तो यहीं सब point पे गलती करवाता है exam में तो कैसे होगा तो इसका 1 mole बनाना इसलिए इधार 3 by 2 हाँ 1 by 2 तो यह है enthalpy of formation of NH3 और इस reaction में जो भी enthalpy change होगा वही enthalpy of formation of NH3 के बराबर भी होगा कैसे होगा वो ध्यान से देखो क्योंकि formula के पास यह है enthalpy of reaction is equal to product में कोन है NH3 enthalpy of formation of NH3 into उसका stachometry केतना 1 right minus product खतम होगा minus reactant में कौन कोन है N2 और H2 enthalpy of formation of N2 stachometry half enthalpy of formation of H2 stachometry 3 by 2 अब यही जो reaction की enthalpy change होगी वो enthalpy of formation of NH3 के बराबर होगा क्यों क्योंकि enthalpy of formation of N2 क्या हो जाएगा 0 क्यों 0 होगा क्योंकि nature में आपको वो उसी form में exist होता है abundant form में तो उसका हमें 0 ले रहा है similarly H2 इसका भी 0 हो जाएगा right तो इसलिए question में इन दोनों का आपको given नहीं होगा तो आपको किसका given होगा enthalpy of formation of NH3 तो अगर वो put कर दोगे तो enthalpy of reaction आगे है या फिर enthalpy of reaction given है तो enthalpy of formation of NH3 तो बस यह simple इस टैक से आपको think करना है तो I hope आपको यह clear होगा अब आप आगे से बिल्कुल भी confused नहीं होगे now next enthalpy of combustion right तो again वही power 0 होगा तो standard enthalpy of combustion बोलेंगे और अगर नहीं लगा होगा तो शरिफ enthalpy of combustion standard का वही मतलब है 1 bar pressure या 180M और temperature पे कोई restriction नहीं है combustion में important point क्या है कि one more reactant का बन करना है reactant element भी हो सकते है compound भी हो सकते है that doesn't matter excess of air that means air की कमी नहीं आपके पास and form क्या करेगा stable oxide of element जो भी element होगे उसमें उसका stable oxide बनाना है जैसे for example carbon होगा तो carbon dioxide बनाना है उसका stable यह है carbon monoxide नहीं बनाना है hydrogen अगर होगे तो H2O liquid बनाना है right similarly sulfur होगा तो SO2 gas बनाना है यह point है now जैसे for example एक question में लिया हूँ कि जैसे अगर यह reaction हमने लिखा है तो carbon solid phase में मिलता है right यहाँ पे भी वो point mention रहेगा कि उसके most abundant formula लेना है और graphite हो गया वो oxygen में बनके तो CO2 gas मिला तो ध्यान दे यहाँ पे reactant का one mole होना चाहिए तो यहाँ पे इसलिए मैंने यह दिखाया है तो reactant का one mole है तो इस process में जो भी energy change होगी इस reaction की जो भी enthalpy होगी वही enthalpy of combustion of carbon graphite भी हो जाएगा similarly ध्यान से देखो तो अगर methane है तो उसका मैंने one mole fix कर दिया यहाँ पे reactant में one mole fix कर देना है तो one mole को बनके है तो CO2 और H2 मिलेगा क्योंकि carbon hydrogen है element यहाँ पे इस reaction में जो भी enthalpy change होगी वही enthalpy of combustion of CH4 के बरावर जागा point जो very very important है कि जो product formed होते है after complete combustion उनका enthalpy of combustion क्या लेते हैं जीरो जैसे enthalpy of combustion of CO2 तो जीरो क्योंकि वो oxidized product है enthalpy of combustion of O2 तो उसको बनाने की ज़रत नहीं नहीं combustion नहीं जीरोत है तो उसका भी जीरो होगा enthalpy of combustion of water जो यहाँ बना तो उसका भी जीरो तो इस point पे ध्यान देना कभी भी जो product form होते है after complete combustion उनका enthalpy of combustion हम जीरो लेते हैं और enthalpy of combustion always always negative होगा हमेशा negative होगा इसलिए यह exothermic reaction होती है इस point का ध्यान रखना formation generally negative था बट यह always होगे again enthalpy of reaction हम निकाल सकते हैं अगर reactant और product का enthalpy of combustion given हो तो बट यहाँ पे ध्यान रखना है पहले reactant है enthalpy of combustion of reactant into their stoichiometric coefficient उन सबको multiply करके add कर लो उसका minus कर देना है same उसी तरह से product करने करना है enthalpy of combustion of product into their stoichiometry और आपको minus कर देना है याद कैसे याद रखेंगे तो CRPF से combustion में reactant minus आपको product करना है बास सौझ में आ गई combustion में reactant minus product है formation में product minus reactant है जैसे for example यह वाली reaction अगर हमने लिया carbon solid में और गिरे fight है अगर सब पोच करो उसको oxygen में बन किया तो CO2 gas मिला इस reaction की enthalpy अगर मुझे लिखना हो तो कैसे लिख सकता है इस formula को युज़ करके enthalpy of combustion of reactant तो कौन हो गया carbon solid into one क्योंकि इसका stoichiometry है one तो into में one plus enthalpy of combustion of oxygen तो वो तो zero ही हो जागा right यहाँ सब देख सकतो तो यह तो zero हो गया minus अब product का करना है minus तो enthalpy of combustion of CO2 तो वो भी zero आप यहाँ से देख सकतो क्योंकि oxidized product है तो किसके बराबर हो गया enthalpy of reaction enthalpy of combustion of carbon graphite तो इसलिए अगर मैं इसी reaction को अगर ऐसे लिख हो enthalpy of reaction formation से तो enthalpy of formation of CO2 पहले product into उसका stoichiometry one वो करना नहीं भूलेंगे minus यह product हो गया reactant का कैसे लिखेंगे enthalpy of formation of O2 zero enthalpy of formation of carbon graphite solid zero क्योंकि यह आपको nature में abundant form में ऐसे मिलते हैं तो यह किसके बराबर हो गया enthalpy of formation of CO2 तो मैं क्या बताना चाहरा हूँ क्या confusion आपका हटाना चाहरा हूँ कि reaction की जो enthalpy है वो enthalpy of formation of CO2 के बराबर भी है और enthalpy of combustion of graphite that means एक ही reaction enthalpy of formation को भी represent कर सकता है और enthalpy of combustion को भी but only condition is कि बस वो हमारे जो formula है जो हमारा concept है उसको satisfy कर रहा है तो फिर एक ही reaction formation को भी represent कर सकती है combustion को भी तो I hope यह clear होगा next that is his law और very very important और very simple इसका क्याना यह है कि अगर कोई A से B गया तो direct भी जा सकता है या पहले A से C गया फिर C से D, फिर D से B etc तो A से B में अगर enthalpy change Z है तो अगर मैं इस रास्ते से जाओ तो enthalpy change क्या हो जागा X plus Y plus Z और यह दोनों equal होंगे तो वही कहाना चारा है कि delta H of AB is equal to Z that is also equal to अगर दूसरा path अगर उसने use क्या तो X plus Y plus Z क्यों? क्योंकि enthalpy क्या है कि state function है तो वो depending नहीं करता किस path से गया तो किसी भी path को follow करो delta H same आने वाला है और it is a extensive property इसलिए हम directly add भी कर पा रहे है दूसरा point यह कि अगर A से B का delta H Z है तो B से A का reverse करोगे तो delta H value wise तो वही रहेगा लेकिन शिरिफ minus 3 आ जागा तो यह point आपको ध्यान में रखना है question number one में enthalpy of formation सबका given है और इस reaction का enthalpy पूछा है तो formation में always fingerprint product minus reactant product में क्या है CO2 और क्या है HCl तो ध्यान दो CO2 का हमें लेना है केतना है अब यह नहीं की जितना value given है while हो approach calculation क्या करो क्यों क्योंकि option given है तो इसको मैं ले लेंगा approach में minus में 400 और HCl का 1 mole का given है लो तो यह minus में 400 और reactant में water है उसका coefficient 2 है तो इसको 2 से multiply करोगे तो यह prox में कितना हो जाएगा 500 के असपास और इसका 1 है तो इसको ऐसी रहने तो तो इसको कितना ले लोगे 100 के असपास तो you know product minus reactant product में कौन कौन है minus में 400 minus में 400 और minus of इसका minus में 500 minus में 100 always a proof calculation तो यह कितना गया minus में 800 और यह plus में 600 that means minus में 200 के आसपास और यह ध्यान रहे कि चुकि हमने value ज़्यादा कर के लिए है तो हमारा जो भी answer आगा वो 200 से कम वाला तो 200 से कम वाला ध्यान से देखो एक ही option है यह तो ओनी सकता आप answer लाओगे तो आपको कोई Nobel Prize नहीं मिनने वाला है इस टाप के question बस इसलिए दिया जाते हैं ताकि आप इसमें time waste करो similarly question number 2 में enthalpy of combustion आपको given है इस reaction का enthalpy बताना है तो combustion में हमने आपको बताया CRPF reactant minus product reactant में कोन है C2H2 का coefficient 3 है तो यहाँ पर इसको 3 से multiply करोगे तो कितना जागा यह minus में 3900 और product C6 है 6 है इसका coefficient 1 है तो यह 1 ही रहेगा तो you know जो reaction की enthalpy होगी वो ध्यान दे यहाँ पर reactant minus product तो minus में 3900 minus of minus पलस हो जाएगा 3268 तो आप ध्यान से देख सकतो अगर यह 3200 लेते तो 700 होता तो उससे कम और minus वाला बढ़ा है तो उससे कम minus में यही है यह नहीं कि आपको पुड़ा calculation करना question number 3 में enthalpy of combustion given था और enthalpy of formation of C2H5OH liquid पूछा गया है तो सबसे पहले आप enthalpy of formation की reaction लिख दो कैसे लिखेंगे आपको बता रखाओ product में आप C2H5OH liquid लिख दो इसका one more करना one लिख दो किस से बनाना इसके constituent element से कौन कौन है carbon solid वाला और कौन है hydrogen gas और कौन है oxygen gas यहाँ पे दो carbon है balance कर दो two इधर हम change कर सकते हैं इधर change नहीं कर सकते हैं one रखना है क्योंकि formation की बात हो रही है six hydrogen है तो three oxygen एक ही है तो half यह हो गया तो इस reaction का जो भी enthalpy change होगा वही enthalpy of formation of we can say this reaction enthalpy is equal to enthalpy of formation of C2H5OH liquid now the question is कि मैं इस reaction की enthalpy कैसे निकाल सकता हूँ तो उसके लिए information मुझे given है combustion combustion में हमने क्या trick दिया था CRPF combustion में reactant minus product करना है reactant कोने ध्यान से देखो यहाँ पे carbon है carbon का given है आपको yes carbon का given है और कोने hydrogen है hydrogen का आपको given है yes hydrogen का given है और कोने oxygen तो इसका नहीं given है तो obviously बात है वो zero होगा right तो आपको carbon और hydrogen का लेना ध्यान दे carbon का 2 से multiply करना पड़ेगा और hydrogen को 3 से तो carbon का 2 से multiply करोगे इसको कितना ले लोगा 4chnitt तो कितना जाएगा 2 से multiply करने पे Apex में minus में 800 और इसको 3 से करना है 240 ले लो तो कितना जाएगा यह Apex में minus में 720 इन दोनों को add करना है तो Apex में कितना हो गया minus में 1520 right उसके बाद product का minus करना है product में कौन है ये और कितना one तो one ही चाहिए तो कितना हो जाएगा minus of minus plus one two three zero ले लो अब आप देख सकतो के प्रॉक्स में ये कितना आजाएगा ज्यान से देखो तो definitely तो definitely ये 300 के आसपास वाला आएगा अब option दियान से देखो कौन सा होगा 300 के आसपास वाला चुकि हमने ज्यादा लिया है तो उससे कम वाला कौन है एक ही है ये नहीं हो सकता उससे ज्यादा आ रहा है ये same point, combustion given है, formation आपसे पूछ रहा है, तो again आपको बता है, पहले formation की reaction लिखो, C2, H6 आप लिख लो, इसका one mole आप करना न भूले, एक mole, इधर आप कोई change नहीं हो सकता, इधर changes होंगे, carbon है इसका consistent element, और hydrogen है इसका, carbon कितना चाहिए 2, तो इधर 2 कर सकतो, और hydrogen छेज़े हैं, तो वही enthalpy of formation of C2, H6 है, तो शिरिफ हमें enthalpy of reaction चाहिए, और वो again हम निकाल सकते हैं क्यों, क्योंकि combustion given है, तो combustion के case में again, reactant minus product, तो reactant में कौन कोन है, carbon, उसका 2 लेना, hydrogen उसका 3 लेना है, तो carbon का आपका, यहाँ है, इसका 2 लेना है, तो again, यह 400 का पास है, तो प्रोक्स में minus 800 लेलो, 2 से multiply गया तो, और hydrogen का 3 से करना है, यह 286 है, यह ध्यान रहे, तो 290 ले सकतो, right, तो 3 times से multiply करोगे तो, कितना हो जाएगा, यह प्रोक्स में 870, minus में रहेगा, तो आपको 800 और minus में 870, यह प्रोक्स में कितना हो गया, 1670 minus में, उसके बाद यह minus, अब आपको product में, C2 है 6, C2 है 6 कितना है, minus में 1560, तो minus minus plus हो जाएगा, 1560, right, अब हमें clear है कि minus answer रहेगा, तो इसलिए plus वला आपका option गया, अब यहां से ध्यान से देखो, तो यह कितना गा difference हा रहा है, प्रोक्स 80 के असपास हा रहा है, right, तो 80 के असपास यह है, फिर यह नह हो सकता, तो option C हो जाएगा, तो ऐसे आपको करना है, next, question number 5 में, half CL2 gas से CL minus equals बनाना है, इस reaction का delta H क्या होगा, और यह information given थी, कि delta H dissociation 240 है, electron gain enthalpy minus में 350 है, और enthalpy of hydration minus में 380 है, तो यहां पे हैसलो लगाना परेगा, क्यूंकि आपको half CL2 gas से CL minus equals डारेक्ट नहीं पहुं सकते, तो indirect way में जाना परेगा, कैसे जाएंगे, ध्यान से देखो, half CL2 gas, that means chlorine, chlorine की बीच bond बना हुआ है, उसको break करना है, तो bond energy, जो कि energy हमें देना परेगा, इसलिए यह positive sense से given है, बर ध्यान रहे है कि हमें 8 mole break नहीं करना है, कितना करना है, half mole क्योंकि मुझे 1 ही CL minus चाहिए, तो इ देना परेगा, फिर chlorine gas को एक electron देंगे, तो CL minus gas में जाएगा, electron gain enthalpy, जो कि आपको given है, minus में 350, फिर CL minus gas को water में डालेंगे, that is hydration enthalpy, तो CL minus 1 मिलेगा, और कितना है, तो minus में 380, तो आपको अभी बताया था, यहां से यहां जाओ, यहां से यहां जाओ, बात सेम रहेगी, तो इस reaction का delta H किसके बढ़ावर हो जाएगा, ध्यान से देखो, 120 minus में 350, minus में 380, that is minus 610, now ग्यान की बात, और that is very important, कि कहीं पर इस टाग से reaction given हो, और delta H X किलो जूर पर मोल है, तो इसका क्या मतलब हुआ, यहां पर मोल का मतलब है, reaction का 1 मोल, कैसे, क्योंकि delta H में कुछ भी बताया नह मतलब है, जो stoichiometric coefficient है, that means 2 moles अगर मैं इसका लूँगा, 1 mole इसका लूँगा, 1 mole अगर इसका लिया, और 3 moles इसका बना, तो इस process में जो energy release होगी, उसके लिए X given है, यहां पर बच्चों कनफिन रहता है, ध्यान देना है, delta H reaction का अगर given है, तो उसके reaction के 1 mole का मतलब है, कि उसके react tender product, जिस stoichiometry में given है, वही लेना है, बट अगर जैसे कहीं पर ऐसे लिखा, delta H of A is y kilojoule per mole, मतलब शरीफ एक का है, तो y kilojoule per mole मतलब अब शरीफ इसके 1 mole का, तो यहां पर 1 mole का अंतलब, 1 mole है, यहां पर भी बच्चे संद लेते हैं, 1 mole का अंतलब, इसका भी 1 mole, इसका 1 mole, इसक तो balance equation है, उसके according होगा, तो इस point को ध्यान भी रखना, second thing, कि solid के लिए per mole का मतलब होता है, per mole of atom, जैसे sulfur, तो आपको atomic form है, 1 लेना परेगा, acid नहीं लेना है, similarly, एक reaction जो है, वो can satisfy more than one definition, for example, जैसे मैंने यह लिखा, यह enthalpy of formation of carbon dioxide को भी बता रहा है, यह enthalpy of combustion of carbon को भी बता रहा है और यही reaction के enthalpy हो जाएगा, तो अगर हमारा definition को follow कर रहा है, तो एक से ज़्यादा को वो satisfy कर सकता है, and last point कहीं पर अगर calorific value बोले, तो उसका मतलब होता है, heat per unit mass, वो भी gram में, तो चुकि heat per unit mole हम निकाली लेते हैं, तो क्या करेंगे, उसके molecular weight से divide कर दोगे, तो calorific value आजाएग Hello everyone, कैसे हो, आज की इस video lecture में हम लोग बात करेंगे, thermo chemistry में bond energy के बारे में, और जो tricks and concept मैं दूंगा, उस tricks and concept से आप bond energy से आने वाले किसी भी problem को बहुत easily, correctly and within one minute में कर लोगे, तो ध्यान से देखो, तीन ही point है, point number one, कि bond energy की value अगर positive given है, तो इसका मतलब dissociation energy given आपको, that means जब bond को आप break कर रो, तो वो energy given है, by default यह fix है, अगर कहीं पे bond energy negative value given है, तो इसका मतलब association हो रहा है, that means bond form हो रहा है, तो जब भी bond form होंगे, molecule closure आएंगे, तो energy release होगी, और जब bond को break करना होगा, तो आपको energy देनी परेगी, तो point number one, very simple है point number two, कि कि किसी भी reaction का enthalpy हम bond energy के information से भी निकाल सकते हैं, जैसे formation के information से निकाल सकते थे, combustion से निकाल सकते थे, और एक और है कि bond energy का अगर information given हो, तो उससे भी निकाल सकते हैं, और वो very simple है, delta H reaction is equal to bond energy of reactant, ध्यान देंगे, पहले reactant का लेना आपको, into their stoichiometry, जितने भी reactant है, सबके जो bond बने हैं, उसको break करने में के दना energy है, और उसका stoichiometry को multiply कर देना है, plus phase change, अगर कहीं पे phase change बगरा हो रहा हो, तो उसको भी लेना है, reason behind, इसके पीछे reason, क्योंकि जो भी bond form होंगे, या dissociate होंगे, तो वो isolated gaseous phase में होना है, बस इस point पर ध्यान देना बेटा, यहां पर गलती होती है बच्चों से, कि कभी भी bond को form करना हो, या bond को break करना हो, तो वो molecule, वो atom, वो element किस में होना चीए, gas phase में होना चीए, इसलिए अगर ऐसा कुछ हो रहा है, कि solid lead में है, कोई, कोई liquid में है, तो इसको gas में लाना परेगा, इसलिए phase change वाले energy को भी आपको include करना परेगा, reactant side में, same way, cheese, minus करना आपको, product में आपको करना है, तो bond energy of product into their stoichiometry, प्लस, अगर product में कोई ऐसा, solid या liquid वाले, तो उसका phase change energy, यह एक basic formula है, समझ गे बात, now the question is, कि इस पर base example बताओ sir, तो for example, एक मैंने ये लिया, C2H4 plus H2 gives you C2H6, by the way, अभी यह भी gas phase में है, यह भी gas phase में हो और यह भी gas phase में, इसलिए यहाँ पर phase change वाले energy नहीं आएगी, अगर कोई solid या liquid में होता, तो वो भी आ जाता, now कैसे करना है, तो simple step के bond energy पर base कभी भी question है, तो पहले आप उसके पूरे खंदान वालों को दिखा दो, बास समझ गे मेरी, मतलब उसका पूरा open structure बना दो, जिससे आपको पता लगे, तो bond energy of reactant, तो हमें कितने bond break करने परेंगे, ध्यान से देखो, 1, 2, 3, 4, 4 CH bond break करना परेगा, तो 4 times of 1 CH bond energy आपको given होगा, तो वो हो गया, plus reactant में ये भी है, एक हेचेज bond energy break करना परेगा, तो वो भी, reactant के सारे जतने भी different type के bond है, उसकी bond energy आपको जरूर given होगा, और कितना bond break करना, उसको multiply करना, और into में, अगर मान लिजे कोई stoichiometric coefficient होता, तो वो भी multiply होता, तो यह हो गया, आपका reactant side का, minus, product में ध्यान से देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 CH bond को break करना है, तो इसलिए 6 into 1 CH bond के energy, और 1 CC bond को भी break करना परेगा, तो 1 CC bond energy, तो इसको minus कर देंगे, तो इस reaction का enthalpy आ जाएगा, यहाँ पे सब gas phase में था, इसलिए कोई phase change वाला नहीं आया, अब smart way ऐसा है, कि ध्यान से देखो, 4 CH bond इधर आपको लेते तो smart तरीका यह है, time बचाने के लिए, कि यह minus हो जाएंगे, तो 2 CH bond बच जागा, तो direct आप इसको ना लिख करके इसको लिखते, C double bond C की energy, पलस 1 HH bond की energy, तो यह दोनों को add कर लेंगे minus, चुकि 4 यह cancel हो जाएंगे, तो इसका 2 बच जागा, तो 2 CH bond की energy, और 1 CC bond की, तो हमारा calculation easy हो जागा, तो यह सब ध्यान रखना, अगर reactant and product में कोई bond common हो, तो direct उसको subtract करके पहले लिख लेना, बट ध्यान रहे, always reactant minus product करना, यह ध्यान देना, जैसे combustion में reactant minus product होता है, only formation में product minus reactant था, now next, एक उस step का भी example लिया, जैसे C plus O2 gives your CO2, तो we know CO2 gas में होगा, O2 gas में होगा, लेकिन carbon solid में होगा, right, तो अब अगर मुझे इस reaction का enthalpy लिखना है, in terms of bond energy, तो अब यहाँ पे आपको ध्यान रहे, carbon solid में, तो इसको मुझे gas में ले जाना परेगा, तो इसलिए sublimation energy वाला लेन परेगा, phase change, reactant का, plus oxygen का, आपको दो bond वरे करना परेगा, तो OO bond, right, तो यह reactant का हो गया, minus product में, you know, CO2, right, तो आपको दो C double bond, वरे करना परेगा, तो 2 times of Cu, तो आप देख सकते हो, कि कितना easy है, इस तरीके से करना, तो अब मैं application की बात करता हूँ, question number one में, A2, B2 gives you 2AB, और इस reaction का enthalpy of formation, delta HF given है, minus में 200 kJ per mole, AABB और AB का bond energy का ratio given है, 1.51, तो bond energy of A2 बताना है, और ऐसे question में, बच्चे बहुत mistake करता है, उसको पता भी नहीं लगता है कि क्या mistake हो रहा है, पहला चीज, यह enthalpy of formation given है बेटा आपको, तो enthalpy of formation कैसे define किया था, 1 mole के लिए, यहाँ कितना mole बनाया यह, 2 moles, बस यह point का ध्यान रखना है, तो इसको दो तरीके से आप कर सकतो, अगर यह enthalpy of formation है, तो यह चुकि 2 moles बनाया है, तो enthalpy of reaction, data H reaction क्या हो जागा, 2 times of enthalpy of formation of, जो भी AB है वो, तो वो, तो इसलिए 2 times of 200, that is, minus में 400, क्योंकि minus था, किलो जूल पर mole, पहले तो आपको यह, तो यहाँ से आप निकाल सकतो, यहाँ फिर formation में ही रहने देना है, तो आप इसको rearrange करके लिख सकतो, half A2, half B2 gives you AB, तब इस reaction का जो भी enthalpy change है, वही enthalpy of formation of AB के बरावर है, that is, minus में 200 given है, यहाँ पर बच्चे confuse होता है, कि सर आपने half से यह किया, तो इसको भी half करना चाहिए, बेटा यह enthalpy of formation ही given है, यह reaction की enthalpy नहीं है, तो enthalpy of formation के भी हिसाब सब निकाल सकते हैं, क्योंकि यह enthalpy of reaction होगा, नौ एक और question की सर, यह कैसे पता लगा, यह enthalpy of formation ही है, एक तो यह लिखा हुआ है, दूसरा द्यान से देखो, अगर मैं enthalpy of reaction लिखता है, तो कैसे लगता, enthalpy of formation of product, तो delta HF formation product कौन है, AB, और minus में enthalpy of formation of A2, B2, चुकि यह diatomic molecule है, तो इनका 0 होगा, for example, आप इसको क्या मान सकतो, H2, Cl2 gives you 2HCl, तो इसका जो भी enthalpy of reaction होगा, why enthalpy of formation of HCl के बरावर जागा, क्यों, क्योंकि H2 का enthalpy of formation 0, बता रखा हूँ, Cl2 का 0, क्योंकि nature में यह, अब abundant form है, EC form में मिलते हैं, और यह 2 moles HCl है, तो यह reaction के enthalpy, enthalpy of formation के बरावर नहीं होगा, क्योंकि 1 mole करना है, तो इसलिए वो चीज़े हमने किया, अब अगर यहां से निकानना चाहते हो, तो यहां से कैसे निकालेंगे, तो आपको मालुम यह bond energy का ratio given है, माल लेते हैं कि वो ratio common factor X है, तो क्या लिखोगे, A की bond energy में X plus X by 2, क्योंकि 0.5 है, right, minus में ध्यान देंगे, 2 times of X is equal to, यह भी ध्यान देंगे, minus में 400, तो यहां से X आजागा आपको, 3X by 2 minus 2X is equal to minus में 400, तो यहां से minus में X by 2 is equal to minus 400, तो X आगे आपको 800, तो यह answer होगा आपका, एक तो ऐसे करने का तरीका है, या फिर formation से करतो हो, तो फिर यह वाली reaction आपके formation है, यह direct reaction के coding में गया हो, लेकिन ध्यान देना कि information मुझे formation का given था, इसलिए उसको 400 करना परागा, क्योंकि इस reaction की enthalpy 400 हो जाएगी, और अगर formation से जाएंगे, तो देख लो, X by 2 हो जाएगा, क्योंकि स्टाकोमेटरी को भी multiply करना है, प्लस फिर से X by 2 तो था ही, 0.5 को, और फिर 2, half, तो X by 4, minus में X by 2 is equal to how much? 200, तो X by 4 is equal to केतना हो जाएगा, minus में 200, तो यहां से भी X केतना आएगा आपको 800, तो कैसे भी करो, आएगा वही, बट वही सब point है कि इस chapter में जो गलती होने के chances है, कि question को आपने carefully read नहीं किया, that's it, question number 2 में C2H6 give you C2H4 plus H2, delta H reaction का बताना है, और सारे bond की bond enthalpy given है, तो ऐसे question में हमने बताया कि यहां पर ध्यान से देखो, तो 6 CH bond भी लेक करना परेगा, और यहां पर 4 CH bond, तो इसलिए मैं उसको directly कर लूँगा, 2 CH bond बच्चेगा, तो delta H reaction में मैं directly लिख रहा हूँ, 2 CH bond मेरे कुछ चाहिए, right, और 1 CC bond चाहिए, इन सब को add कर लेना, minus, product में आ और plus में 1 CH bond, सब आपको given होगा, आप कर दो, 2 into 1 CH bond देखे लो, 414, plus CC bond आप देखे लो, 347, minus, आप C double bond C देखे लो, 611, और plus 1 CH bond आप देखे लो, 436, तो यह ध्यान से देखो, तो यहां जाएगा आपको, 1175, और minus, यहां जाएगा 1047, that is 128. Q3 में, enthalpy of formation of methane is given to you, और to calculate CH bond energy, क्या information required होगा, तो सबसे पहले ध्यान से देखो, enthalpy of formation बोला था, आपको क्या बोला था, आप reaction लिख दो, CH4, किस phase में मिलेगा, gas phase में, formation उसका 1 mole, इसके constituent element कौन है, carbon solid, graphite वाला, और plus, 4 hydrogen है, तो 2H2 gas, तो यह है enthalpy of formation की reaction, अब इसका given है, आपको बोला की to calculate bond energy, that means CH4 आपका ऐसे होगा, तो once CH bond energy निकानने के लिए, क्या information required होगा, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो इस reaction का जो formation है, यही इस reaction की enthalpy भी होगए, कैसे, enthalpy of formation of CH4 is equal to, यह अगर इसका 1 mole form करना है, यह तो 0 ही हो जागा, और यह भी 0 हो जा है, तो यह जो enthalpy of formation है, यही enthalpy of reaction है, और enthalpy of reaction हम कैसे निकाल सकते हैं, bond energy के थुरू, बट अब यहाँ पर ध्यान देना, bond energy अब कैसे निकालोगे, यहाँ पर phase change करना पर गा, क्योंकि यह solid में होड़ा में किस में चाहिए, gas में, तो sublimation चाहिए, प्लस hydrogen hydrogen की bond energy चाहिए, तो इसक bond energy, तो और this is equal to, by the way, यह 4 times हो जाएंगे, यह HH 2 times हो जाएगा, right, this is equal to, आपका जो given था, enthalpy of formation यह, तो यह, और यह मालूम होगा, तभी मैं यह निकाल सकता हूँ, क्योंकि equal के उस साइन तो मालूम है, minus में 74.9 है, तो क्या-क्या चाहिए, sublimation plus hydrogen, तो bond energy of hydrogen and sublimation, तो option C हो जा और INS energy की तो requirement ही नहीं, question number 4 में enthalpy of formation of NH3 is given to you, HH bond के energy given है, NN bond के energy given है, तो NH bond के energy बताना है, तो पहले तो again formation है, तो उसका formula लिख दो, आपको क्या करना परेगा, NH3 बनाना है, gas वाला और 1 mole इसका, right, यह ध्यान रहे, इसके constituent element nitrogen और hydrogen है, तो N2 तो लोग है, बट एक ही nitrogen लेना तो half इधर करना परेगा, H2 3 चाहिए, तो H2 को 3 by 2 करना परेगा, तो इस reaction में जो भी enthalpy change है, delta H formation of NH3 is equal to delta H reaction भी हो गया, क्यों, क्योंकि formation of NH3 minus, इसका तो 0 हो जागा formation, और इसका भी 0 हो जागा, क्योंकि यह nature में, ऐसे ही आपको मिल जाएंगे, तो यह हो गया, और यह कितने क energy के थुरू भी निकाल सकता हूँ, तो bond energy of reactant ध्यान देना, तो 1 by 2 times of N triple bond N की energy, plus 3 by 2 times of H single bond H की energy, और this minus, आपको 3 times of 1 NH bond की energy जो निकानना है, this should be equal to how much, minus में 46, यहाँ पर ध्यान रहे है, क्योंकि bond energy निकानना है, हमें देना परेगा energy, तो plus वाला होगा, तो यह दो option तो आपक के वैसे ही कट है, ध्यान दें, यहाँ पर जो आपको HH bond का minus given है, तो आप minus में मत put करना है, क्योंकि हमें bond energy मतलब bond को break करना है, तो आपको bond को break करना है, तो energy देना परेगा, तो plus लेना है, यहाँ पर confuse करने के लिए उसने formation वाला given है, तो अगर HH को form करने में 436 लगता है, तो इस point का ध्यान रखना, तो यह 1 by 2 times of N triple bond given है, 712 minus मत put करना, plus 3 by 2 times of HH आपको given है, 436 minus 3 times of इसका माल लेते हैं, जो निकारना है, X is equal to minus 46, तो आप देख सकतो, यह आपको कितना आजाएगा, 356 और यह कितना आजाएगा, 654, right, minus में 3X is equal to minus 46, तो यहां से आप X निकालोगे, तो आपको आजाएगा, 352, कैसे हैं, ध्यान से देखो, यह 1000 के आसपास पहुंच रहा है, उसको 3 से divide करना परेगा, 300 के आसपास, तो ऐसा एक ही option है, यह तो possible भी नहीं था, तो ध्यान दे, हमसे 1 NH का पूछा गया, इसलिए answer 352, 3 NH का पूछ formation of N2O आपको given था, right, और उसके बाद इन सब की bond energy भी given था, resonance energy पूछा गया, तो यह देख करके बच्चे डर जाते हैं, आपको कुछ नहीं करना, पहले जो बोला है वो लिख दो, enthalpy of formation of N2O, तो formation की reaction लिखो, N2O, उसका one mole कर देना, consistent element nitrogen, N2, एक ही oxygen चाहिए, तो half O2, इस reaction का आपको enthalpy given है, delta H formation, that is how much, 82, बस यह दियां रख रहा है, यह जो enthalpy of formation है, यही enthalpy of reaction भी हो गया, कैसे दियां से देखो, formation N2O का minus, इनका तो 0 हो जागा, oxygen और nitrogen क्यों हो, क्योंकि nature में यह ऐसे मिल जाएगे, तो यह होगी आपको enthalpy of reaction, enthalpy of reaction आप इससे भी तो निकाल सकते हो, क्योंकि सारी information bond energy given है, तो मैं enthalpy of reaction निकाल लेता हूँ, enthalpy of reaction क्या हो जाएगा, दियां से देखो, bond energy से निकाल रहे हैं, तो reactant minus product, reactant में क्यों है, nitrogen N, triple bond N वाला चाहिए, एक ही चाहिए, तो N, triple bond N का given है, 946, प्लस oxygen का half चाहिए, O double bond O का half, क्योंकि stagometry 1 by 2 है, तो आपको 498 का half करना पर तो 1 by 2 times of 498, यह हो गया, minus product में nitrogen nitrogen की बीच double bond है, और nitrogen oxygen की बीच, तो nitrogen nitrogen का आपको given है, 418 plus nitrogen oxygen का 607, तो यह यहां से calculate कर लो, तो यह कितना जाएगा, दियां से देखो, 946 plus, यह कितना हो जाएगा, 249 और minus, यह 1025, तो यह calculate करोगे, तो आपको आजाएगा, 170, अब ध्यान से देखो, इस reaction का enthalpy कितना न चीए, 170, according to bond energy, आपको कितना मिला है, 82, तो यह जो gap है, यह gap ही आपका क्या है, resonance energy, resonance energy से always energy कम हो जाती है, stability बढ़ जाती है, तो इन दोनों का gap, तो इन दोनों का gap कितना हो ज minus में 88, तो our answer will be A, जाते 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 ग्यान की बात, और that is very important, enthalpy of atomization, यह heat of atomization, delta H atom लिग देगा, इसमें बच्चे बहुत confuse रहते हैं, again मैं आपको वही बोलूँगा, आप definition पे ध्यान रखे, definition अगर आपका पक्का है, तो फिर इस chapter में गलती नहीं होगी, enthalpy of atomization कैसे define करते है 1 mole substance का लेना है, ध्यान देख कितना 1 mole, और reactant side में रहेगा, convert करना into isolated gas atom में, isolated होना चाहिए एकदम बिल्कुल, अब उसका किसी से कोई bond नहीं होना चाहिए, कोई रिस्ता नहीं होना चाहिए, and gas phase में लेके जाना है, और endothermik होगा, obvious सी बात है, क्योंकि energy देनी परेगी, तो ये enthalpy of atomization of hydrogen gas हो गया, by the way, वही bond energy of H2 के बराबर भी हो गया यहां पर, right, और वही क्या हो जाएगा, two times of enthalpy of formation of H के बराबर भी हो जाएगा, that means, इस process में जो भी energy होगी, जो भी delta H इस reaction का होगा, वही enthalpy of atomization of H2 के बराबर होगा, दियान देना H2 के, bond energy of H2 का होगा, enthalpy of formation of H का two times, क्योंकि आगे number two है, तो वही है, अगर definition को satisfy कर रहा है, तो सब equal हो जाएगे, for example, एक और लेते हैं, इसका one mole pH 3 का लिया, तो इसको आपने P और 3H में convert कर दिया, बिल्कुल इसके atom में, right, convert into isolated gas atom, one mole लिया आपने, endothermic process होगा, तो इस process में जो भी energy change हुआ, वो किस के बरावर हो जागा, delta H atomization of pH 3, reactant के बारें बताएंगे, और वो by the way अगर हम ध्यान से देखें, तो 3 pH bond की energy को break करने के बरावर है, तो 3 times of bond energy of pH, जो confusion क्या होता है, बच्चे enthalpy of atomization को bond energy के बरावर मान लेते हैं, always ऐसा सही नहीं है, कहीं पर हो भी सकता है, कहीं पर नहीं भी ह हो सकता है, right, जैसे यहाँ पर 3 times के बरावर हैं, तो वो चीदियां रखना है, similarly carbon solid से carbon gas में जा रहे हैं, तो हमने कहा किया, one more substance के लिए convert के isolated, तो इसको enthalpy of atomization carbon solid का बोलेंगे, reactant का बताते हैं, और यही enthalpy of sublimation भी होगा, क्योंकि solid से direct gas में जा रहा है, यही enthalpy of formation of carbon gas भी होगा, क भी change होगा, वो enthalpy of atomization, sublimation और formation सबके बरावर होगा, तो वही चीज़े अगर definition को follow कर रहा है, तो आप equal करते जाएंगे, definition पर ध्यान रखना है, इस पर basic बहुत अच्छा question, देखो यहाँ पर, कि delta H atomization bromine liquid का अगर X है, और bond energy bromine का Y है, तो XY में क्या relation होगा, तो ध्यान देना कि delta H atomization bromine liquid, bromine liquid है, तो उसको कहाँ ले जाना है, 2 BR में, लेकिन कैसे, यहाँ ध्यान से देखो, isolated gas atom में, तो यह कैसे जाएगा, तो पहले तो इसको BR to gas में convert करना पड़ेगा, that is, vaporization energy आपको देनी पड़ेगी, फिर यहाँ से आप दोगे तो, आपका यह, तो यह actually में bond energy कि आपको gas phase में उसको break करना है, यह ध्यान देना था, point number 3 हमने लिखा था, तो gas phase में ले जाकर के break करेंगे, तब उसको bond energy बोलेंगे, तो यहाँ से यहाँ तक का पूरा है X, और यह है आपका सिरिफ इतना Y, तो definitely X क्या है, greater than Y, तो option C, इस type के simple conceptual question पूछेगें PYQ में, इसल अगर आप इसको अच्छे से कर ले तो, सारे PYQ कर ले तो, exam में कोई भी question अपसे बहुत इजली बन जाएगा, thank you